हेलो Coder Army, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो भाई आज हम Binary Search की कुछ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने वाले हैं जो हमारे लिए इंटरव्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपसे डायरेक्ट कोडिंग राउंड में भी पूछी जाती है। पिछली वीडियो में हमने तीन प्रॉब्लम को सॉल्व किया था। उन प्रॉब्लम में ये हमें पता करना होता है कि क्या ये Binary Search की प्रॉब्लम है, और एक बार हमने आइडेंटिफाई कर लिया कि ये Binary Search की प्रॉब्लम है तो हमारे लिए वो प्रॉब्लम बहुत ईजी बन जाती है। तो सेम आज हम भी इसमें कर रहे होंगे। तो आज हम दो प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और हम पहले देखते हैं अपनी फर्स्ट प्रॉब्लम को। इसको हम सॉल्व करेंगे पहले ब्रूट फोर्स अप्रोच से, फिर सोचेंगे कि कैसे ये Binary Search में कन्वर्ट हुआ। तो पहले हम Aggressive cow को देखते हैं। ये कहता क्या है Aggressive cow मतलब अगर मैं आपको पूछूं क्या होता होगा, जो काउ एग्रेसिव होती है, थोड़ी लड़ाकू होती है, उन्हीं को मैं कहूंगा। हाँ जी भैया। तो हमें एक एरे दे रखा है, इसका नाम है स्टॉल। स्टॉल मतलब कि इस एरे में पांच स्टॉल है, एक दो तीन चार और पांच। पांच मेरे पास स्टॉल दिए गए हैं। स्टॉल का मतलब यह है कि यहां पे आप गाय को बांध सकते हैं। क्लियर? हाँ जी भैया। फिर k इक्वल टू थ्री दे रखा है कि मेरे पास तीन गाय हैं, उन तीन गायों को मुझे इन पांच स्टॉल में बांधना है। क्लियर? हाँ जी भैया। तो मैं कैसे बांधूंगा बताइए। अब उसकी कंडीशन उसने दी है कि assign stall to K cow, कि के काउ को मुझे असाइन करना है इन स्टॉल्स में। क्लियर? हाँ। और minimum distance between any two of them is maximum possible. जो मिनिमम डिस्टेंस होगी दो काउ के बीच में वो मैक्सिमम होनी चाहिए। भैया समझ नहीं आया। मैंने कहा प्रॉब्लम बहुत इजी है। मान लो ये आपका घर है, ठीक, आपके घर पे पांच स्टॉल लगे हुए हैं। क्लियर? हाँ। मैंने आपको तीन गाय दी है, मैंने कहा इनको आप वहां पे जाके बांध दीजिए। अब मैंने आपको बता रखा कि ये लड़ाकू है, कैसी है गाय, थोड़ी लड़ाकू है। तो आप क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करोगे? आप ये चाहोगे ना कि वो अगल बगल नजदीक नजदीक ना रहे, अगर नजदीक नजदीक रहेगी तो लड़ाई करने स्टार्ट कर जाएगी। तो आप चाहेंगे कि यार वो तीनों ना थोड़ी एक डिस्टेंस बना के रखे आपस में, यही करोगे? हाँ जी भैया यही करूंगा। तो सेम हमारी इस प्रॉब्लम में ही पूछा गया है, क्योंकि मुझे पता है कि बहुत सारे परमुटेशन हो सकते हैं उन गाय को बांधने में, लेकिन जो सबसे बेस्ट होगा मैं वो वाला सिलेक्ट करूंगा। क्लियर? हाँ भैया। अब ये क्या दे रखा है, एक दो चार आठ नौ। देखो ये सिंपल सा आपको दे रखा है ऐसे। मान लो इस लाइन पे आपके स्टॉल्स हैं। क्लियर? पहला स्टॉल आपका एक मीटर पे लगा हुआ है, अगला वाला स्टॉल आपका दो मीटर पे लगा हुआ है, अगला वाला स्टॉल आपका चार मीटर पे लगा हुआ है, अगला वाला आठ मीटर पे लगा हुआ है और अगला लास्ट वाला नाइन मीटर पे मेरा लगा हुआ है। ऐसे करके आपके क्या लगे हुए हैं, स्टॉल्स लगे हुए हैं। ये यहां से एक मीटर है, यहां से यहां एक मीटर, यहां से यहां दो मीटर, यहां से यहां चार मीटर, यहां से यहां आठ मीटर, यहां से यहां नाइन मीटर। अब यहां पे आपको अपनी गायों को बांधना है तीन जगहों पे। कहां पे आप बांधोगे? आप वहीं पे बांधना पसंद करोगे जहां पे उनके बीच की जो डिस्टेंस है मैक्सिमम रहे, वही प्रेफर करोगे आप। करोगे नहीं करोगे? हाँ, ताकि वो लड़े ना। अब मेरे पास बहुत सारे परमुटेशन हो सकते हैं इनको बांधने के, हो सकते नहीं हो सकते? हाँ जी भैया। मैं अलग अलग स्ट्रेटेजी अपना सकता हूं। हाँ जी भैया। तो मैंने कहा क्या क्या किस किस तरीके से मैं बांध सकता हूं। देखो अगर मेरे पास पहली गाय हो तो मैं उसको यहां पे बांध सकता हूं। हाँ।
दूसरी गाय हो तो मैं उसको दो मीटर पे बांध देता हूं और लास्ट वाली गाय को चार मीटर पे बांध सकता हूं। पहली को यहां पे, दूसरी को यहां पे, तीसरी को यहां पे, इस तरीके से बांध सकता हूं। हाँ, एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं आंसर में आपसे क्या मांग रहा है। इसने कहा minimum distance between any two of them is maximum possible. तो देखो मिनिमम डिस्टेंस क्या है इन दोनों के बीच में, भैया एक मीटर। इन दोनों के बीच में मिनिमम डिस्टेंस कितनी है, दो मीटर। और इन दोनों के बीच में मिनिमम डिस्टेंस कितनी है भैया, तीन मीटर। यही है। हाँ, तो इनमें से जो मिनिमम है उसको मुझे आउटपुट में लिखना है एक। क्लियर? हाँ, तो मुझे इसका इसके बीच में मिनिमम निकालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे पता है अगर इनके बीच में मिनिमम निकालूंगा एक बड़ा नंबर ही मिलेगा। मुझे अगर मिनिमम चाहिए इस पूरे में से तो कंसेक्यूटिव वाले से ही मिनिमम निकल सकता है। जैसे इसका इसके में एक आएगा, इसका इसके में दो आएगा, तो जो मिनिमम होगा उसको मैं बाहर लिख दूंगा। इसका इसका देखने की जरूरत नहीं है। क्लियर है? फर्स्ट और फोर्थ का देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो क्या नहीं है, कंसेक्यूटिव नहीं है। मुझे पता वो बड़ा नंबर ही आएगा। जब मुझे पता इसमें से इसमें से इसमें से मुझे सबसे छोटा वाला ही चूज करना है, तो क्यों मैं इसका इसका देखूं, वो बड़ा ही आएगा, है ना, तो टाइम वेस्ट है, तो इसको मत देखिए। क्लियर? हाँ जी भैया, अभी अभी और करा रहा हूं, घबराइए मत। तो अगली वाली गाय को मैंने एक पे बांधा, फिर अगली को दूसरी पे बांध दिया, और लास्ट वाली को मैंने एक मीटर पे बांध दिया। ये भी एक स्ट्रेटेजी हो सकती है। हाँ भैया, तो मैंने कहा यहां पे कितनी है, एक मीटर, यहां पे कितनी है, छह मीटर, तो इनमें से सबसे मिनिमम कौन आएगा, एक मीटर, तो वो आपका आउटपुट में। क्लियर? हाँ, आप इसके बीच का भी देख सकते थे, एक आठ के बीच का मिनिमम, पर वो कितना आता, सात आता, फिर भी एक छह सात में से मिनिमम कौन आता, एक ही आता। इसलिए मैं सिर्फ कंसेक्यूटिव वालों का देख रहा हूं। क्लियर है? हाँ, चमक रहा है? हाँ। और किस किस तरीके से आप बांध सकते हो, एक गाय को मैं यहां पे बांध दूं, एक को यहां पे बांध दूं, एक को यहां पे बांध दूं, ये भी मैं फॉलो कर सकता हूं कि पहली एक को मैंने यहां पे बांध दिया, एक को मैंने चार पे बांध दिया, एक को मैंने आठ पे बांध दिया। अब अगर मैं इनके बीच की देखूं तो मुझे पता है ये तीन है, ये चार है, और इनमें से जो मिनिमम है वो बाहर आ जाएगा। इस तरीके से बांध सकते हो। फिर आप एक को यहां पे बांध सकते हो, एक को यहां पे बांध सकते हो, एक को यहां पे। तो आपके पास बहुत सारी परम्यूटेशंस है जिस तरीके से आप गाय को बांध सकते हो। तो आप कौन सा वाला प्रीफर करोगे बताइए, कौन सा वाला प्रीफर करोगे? जाहिर सी बात आप ये वाला प्रीफर करोगे, ये वाला। जो सारे केसेस बनेंगे उसमें जो मैक्सिमम होगा उसी को आप प्रीफर करोगे, क्योंकि उसमें क्या जो मेरी गाय है वो क्या नहीं है, आसपास नहीं है, थोड़ी दूरी दूरी बना के रखी गई है। वही कह रहा हूं, minimum distance between any two of them, minimum distance between any two of them, two of them, minimum distance between any two of them is maximum possible. जो इनमें से मैक्सिमम होगा वो मुझे आउटपुट में देना है। ये क्या है, ये minimum distance between any two of them, minimum distance between any two of them, minimum distance between any two of them, और उसका क्या चाहिए उसे मैक्सिमम पॉसिबल, जो इनमें से मैक्सिमम आएगा वो मुझे आउटपुट में चाहिए। क्योंकि मुझे पता अगर मैं उन्हें तीन दिन की डिस्टेंस मिनिमम बांध के रखूं तो भाई वो मेरे लिए बेस्ट स्ट्रेटजी रहेगी, रहेगी नहीं रहेगी? अगर मैं पहली गाय को यहां पे बांध दूं, अगली को यहां पे बांध दूं, अगली को यहां पे बांध दूं, तो मुझे पता है इनके बीच में मिनिमम डिस्टेंस कितनी आने वाली है, तीन, इनके बीच में चार है, तो मिनिमम आंसर मेरा तीन आ जाएगा। तो इन सारे केस में मुझे ये वाले केस को आंसर में देना था। क्लियर है? क्लियर है यहां तक? चमक रहा है, चमक रहा है, हाँ। तो ये क्या पूछ रहा है, मिनिमम ऑफ मैक्सिमम, इस टाइप से कि सबका मिनिमम लो और फिर उसमें से जो मैक्सिमम आए उसको आपको आउटपुट में देना है। जो हमने बुक एलोकेशन वाला देखा था उसका ठीक अपोजिट, उसमें मैक्सिमम का मिनिमम वो ऐसा करके आपसे ले रहा था, इसमें मिनिमम का मैक्सिमम आपसे पूछ रहा है। चमक रहा है? हाँ। इसको मैं बिल्कुल बेसिक से आपको कराने वाला हूं, कोई घबराने की जरूरत नहीं है अगर आपने प्रीवियस कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा है। तो हमने यहां पे देख लिया कि ये स्ट्रेटेजी मेरे पास बेस्ट काम करने वाली है जब मेरे गायों के बीच की डिस्टेंस तीन तीन होगी मिनिमम। ठीक, हाँ जी भैया। अब बात आती है कि इसका आंसर हम निकालेंगे कैसे, आंसर प्राप्त कैसे होगा। मैं ये तो बहुत मुश्किल हो जाएगा अगर मैं ऐसे सारे परम्यूटेशन बनाना स्टार्ट कर दूं, और अभी तो मैंने रिकर्सन भी नहीं सीखा है कि मैं सारे परम्यूटेशन बना के आपके सामने रख दूं, जो बेस्ट हो उसको मैं आउटपुट में ला के दे दूं। और अब मान लो मैंने कर भी दिया वो स्ट्रेटेजी, तो वो मेरा बेस्ट केस नहीं होगा, मतलब उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बहुत ही हाई जाएगी। तो पहले हम एक ब्रूट फोर्स अप्रोच देखते हैं जिसमें हम रिकर्सन यूज नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल सिंपल अप्रोच। मैंने यहां पे देखा, अगर मैं एक चीज आपसे गौर करवाऊं, मैं यहां पे देख रहा था कि मिनिमम डिस्टेंस एक, मिनिमम डिस्टेंस दो इनके बीच में, और जो इनका मिनिमम है वो आउटपुट में आ रहा था। इनके बीच में डिस्टेंस एक, इनके बीच में बीच में डिस्टेंस दो, और जो आउटपुट में आ रहा था वो एक आ रहा था। यहां पे भी तीन और चार, जो मिनिमम है वो बाहर। क्लियर है? हाँ। तो क्या मैं कुछ ऐसा कर सकता हूं कि मैं स्टार्ट कर दूं काउंटिंग कहां से, एक से, कि पहले मैं देख लेता हूं अगर मैं गायों को एक एक की मिनिमम डिस्टेंस पे क्या मैं बांध पा रहा हूं। पहले अगर मैं बेसिक मेथड यूज करूं, सिर्फ बेसिक, जब मैं परम्यूटेशन भी बना रहा हूं ना उनके, उसमें भी मैं बेसिक मेथड यूज करने के लिए कह रहा हूं। मैं कह रहा हूं अभी मैं अपनी गायों को बांधूंगा मिनिमम एक एक डिस्टेंस, जहां पे उनके बीच की डिस्टेंस मिनिमम एक हो। क्लियर? हाँ। तो मैंने देखा यार कि अगर मैं पहली गाय को यहां पे बांधूं, पहली गाय को तो यहीं पे बांधना पड़ेगा एक दो चार आठ नौ में, है ना? क्लियर है? हाँ। पहली को मैंने यहां पे बांध दिया, अगली को कहां बोला उसने, मिनिमम एक डिस्टेंस पे, तो एक का मिनिमम अगर मैं ऐड करूं दो, तो उसका मिनिमम दो हो जाएगा। हाँ। दूसरी को मैं यहां पे बांध सकता हूं। हाँ। इसके बाद मुझे जो तीसरी गाय है उसको भी मिनिमम एक डिस्टेंस पे बांधना है, बट टू प्लस वन थ्री, मतलब थ्री के बाद थ्री है, थ्री के बाद, है ना, मिनिमम, है ना। तो तीसरी को मैं यहां पे बांध सकता हूं। हाँ भैया। तो मैंने एक ये वाला देख लिया कि मैं वन टू और फोर, मैं तीन गायों को बांध पा रहा हूं इस वाली स्टडी से, बांध पा रहा हूं नहीं बांध पा रहा हूं? हाँ जी भैया बांध पा रहा हूं। मैं कह रहा हूं कि मैं स्टार्ट कर लेता हूं ऐसे करके, मिनिमम, मिनिमम एक डिस्टेंस पे मैं गायों को रख रहा हूं, कम से कम एक डिस्टेंस पे, कम से कम, उससे ज्यादा भी हुआ तो चलेगा। तो पहली गाय को मैंने यहां पे रख दिया, उसको तो आपको रखना पड़ेगा यहां पे स्टार्टिंग में। अगली वाली को कहां पे रखोगे, या अगर एक पे तो अगली वाली कहां पे आएगी, one plus one two, two या फिर उससे जो नेक्स्ट वाला स्टॉल होगा वहां पे मैं रखूंगा। तो उसके नेक्स्ट स्टॉल टू ही था, मैंने वहां पे बांध दिया। अगली वाली कहां पे रखोगे, या आपने अगर टू पे रखी है तो अगली वाली आपको मिनिमम एक तो लेना ही लेना है, टू प्लस वन थ्री, तो मिनिमम थ्री और उससे ज्यादा आप ले सकते हैं। तो उसके बाद थ्री के बाद कौन सा नंबर आ रहा था, फोर ही आ रहा था, मैंने उसको वहीं पे बांध दिया। तो मैंने देखा इससे मैं अपने आंसर को ला पा रहा हूं, किससे, वन, जब मैं मिनिमम वन डिस्टेंस चूज कर रहा था, ला पा रहा था। हाँ जी भैया ला पा रहा था। पर उसने क्वेश्चन में क्या पूछा है कि ये डिस्टेंस मैक्सिमम होनी चाहिए, ये डिस्टेंस क्या होनी चाहिए, मैक्सिमम होनी चाहिए। तो मुझे पता है वन, जब मैं उनको एक एक डिस्टेंस पे रख रहा हूं मिनिमम, तब भी मेरा आंसर आ रहा है। तो क्यों ना मैं डिस्टेंस को थोड़ा और बढ़ाऊं ताकि वो गाय आपस में लड़े ना, आपस में क्या ना करे, लड़े ना। तो अगर मैं उनके बीच में थोड़ी और डिस्टेंस बढ़ा दूंगा तो मुझे पता है वो फिर लड़ेंगे नहीं, क्योंकि आप आसपास जा नहीं पाएंगे लड़ने के लिए। हाँ जी भैया, तो मैंने कहा एक पे तो मेरा आंसर आ रहा है, चलो दो पे भी चेक कर लेते हैं। तो मैंने कहा अब मैं दो की मिनिमम डिस्टेंस पे सबको रख रहा हूं। तो पहली गाय को तो आप यहीं पे रखोगे, यहीं पे रखोगे एक पे, हाँ, इससे दो कौन होगा, वन प्लस टू थ्री, है ना, मिनिमम दो डिस्टेंस। तो आपने देखा ये क्या थ्री है, नहीं थ्री से छोटा, यहां पे नहीं रख सकता क्योंकि मिनिमम टू डिस्टेंस पे नहीं है। फिर क्या यहां पे रख सकता हूं चार पे, हाँ यहां पे मैं रख सकता हूं क्योंकि ये इसके एक का चार के बीच में कितना है डिफरेंस, तीन का डिफरेंस है, तो मिनिमम टू से ज्यादा ही है। क्लियर है? हाँ। अगली वाली को कहां रख सकता हूं, अगर इसको चार पे रखा तो अगली वाली को कहां पे रखना पड़ेगा, मिनिमम छह पे मुझे रखना पड़ेगा। तो छह तो यहां पे है नहीं, आठवां वाला स्टॉल था तो मैंने उसको यहां पे रख दिया, यहां पे रख दिया। तो मिनिमम जब मैं उनको टू डिस्टेंस में रख रहा था तब भी मैं उनको असाइन कर पा रहा हूं, कर पा रहा हूं नहीं कर पा रहा हूं, हाँ। तो मैंने उनको कहां कहां रखा है, वन टू और एट पे। जब मैं उनके बीच की डिस्टेंस क्या ले रहा था, मिनिमम दो, जब मैं उनको दो दो की डिस्टेंस पे मिनिमम बांध रहा था। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। मैंने कहा जब दो पे भी आंसर आ रहा है तो मैं चाहूंगा यार मेरा आंसर और बढ़े, बढ़े ना बढ़े, क्यों क्यों मैं ये चाहता हूं ना कि गाय थोड़ी और दूरी दूरी रहे, जितनी दूरी ज्यादा रहेगी उतना वो कम लड़ेंगे। तो मैंने कहा अब मैं इनको तीन डिस्टेंस पे बांधूंगा, कित, कितने पे, मिनिमम तीन डिस्टेंस पे। तो पहली को मैंने यहां पे बांध दिया, अगली को कहां बांधू बताइए, अगर ये एक पे तो अगली मिनिमम चार पे तो होनी चाहिए, वन प्लस थ्री चार, तो इसने देखा चार प्रेजेंट है तो चार पे बांध दिया। अगली वाली क्या हो, कहां होनी चाहिए, चार प्लस तीन सात, मिनिमम सात, ये उससे ज्यादा, तो मैंने उसको आठ पे बांध दिया। तो मैंने देखा कि उससे भी मैं वन टू और एट पे उसको बांध पा रहा हूं, कब, जब मेरी मिनिमम डिस्टेंस थ्री आ रही है। तो ये भी मेरा आंसर।
क्लियर है? हाँ जी भैया। जब मुझे पता है कि तीन दिन की मिनिमम डिस्टेंस लेके भी मैं अपना आंसर निकाल पा रहा हूं, तो मैं चाह रहा हूं, यही चाह रहा हूं ना कि उनको और दूर बांधने की कोशिश करूं। तो मैंने कहा अब मैं चार पे ट्राई कर लेता हूं, जब उनके बीच के डिस्टेंस मिनिमम चार हो, तो मैंने कहा अब चार के लिए ट्राई कर लेते हैं। तो मैंने कहा चलो चार के लिए ट्राई करते हैं। तो पहली वाली को कहां बांधूंगा? यहीं पे बांधूंगा। हाँ जी भैया। अगली वाली को कहां बांधूंगा? One plus four five, minimum five पे। तो मैंने देखा फाइव तो है नहीं, उसके बाद कौन आ रहा है? एट। तो दूसरी वाली को मुझे यहां पे बांधना पड़ेगा। क्लियर? दूसरी वाली को बांध लिया। अब तीसरी वाली को कहां पे बांधूंगा? मिनिमम चार डिस्टेंस चाहिए उसे, मिनिमम कितना? चार। तो आठ से चार कितना होता है? बारह। तो मिनिमम बारह से बारह, बारह से ऊपर। तो उसने देखा बारह बारह से ऊपर तो कुछ है ही नहीं, तो अगली वाली काउ को मैं बांध ही नहीं पा रहा, तो मतलब मिनिमम चार पे मेरा आंसर नहीं निकल सकता। क्लियर है? तो आप अगर मिनिमम चार पे नहीं निकल सकता, क्या मिनिमम पांच डिस्टेंस देके निकल सकता है? नहीं निकल सकता। छह पे निकल सकता है? नहीं निकल सकता। तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा? यही हो जाएगा ना, मिनिमम थ्री होगा नहीं होगा? हाँ जी भैया। तो मैंने कहा अगर मैं अपनी गाय को मिनिमम तीन तीन डिस्टेंस बना के रखूं तो भैया मेरा आंसर मुझे मिल जाएगा। तो बताइए ये चमका ही नहीं चमका? हाँ जी भैया चमका। तो वो वही आपसे मांग रहा था, मिनिमम जो उनका जो भी आंसर आ रहा था, इनमें से जो मैक्सिमम होगा वो मेरा आंसर होगा। तो ये मेरा आंसर था थ्री वाला। तो मैंने लूप चलाना पहले एक पे चेक किया, मैंने कहा एक से भी आंसर निकल रहा है, दो से भी निकल रहा है, तीन से भी निकल रहा है, उसने देखा चार से नहीं निकल रहा है, तो मतलब मेरा आंसर यही है। कौन सा है? मिन थ्री वाला। तो यहां पे आपको सिंपल ही एक क्या चलाना पड़ेगा, फॉर लूप चलाना पड़ेगा ब्रूट फोर्स के मेथड से, कि फॉर I equal to one से कहां तक, कहां तक आप ले सकते हैं। आप ब्रूट फोर्स में इसको इंट मैक्स भी बोल सकते हैं, या फिर अगर आप ऑप्टिमाइज करना चाहें तो आप सोचो क्या आप इसके अंदर लिख सकते हैं कि पहले मैं मिनिमम एक डिस्टेंस पे गाय को बांधूंगा, फिर आपको देखना है अगर मैं मिनिमम एक डिस्टेंस पे उसको बांध पा रहा हूं तो फिर मैं सेकंड वाले पे जाऊंगा, ठीक। अगर सेकंड पे भी बांध पा रहा हूं फिर थर्ड वाले पे जाऊंगा, अगर थर्ड पे भी मेरा आंसर आ रहा है फिर किस पे जाऊंगा, फोर्थ। जैसे मैंने देखा फोर्थ में मेरा आंसर नहीं आ रहा है तो मैं अपने लूप को ब्रेक करके बाहर निकल जाऊंगा और उससे पहले जो मेरा आंसर था थ्री वाला उसको आउटपुट में दे दूंगा। इस तरीके से अपनी प्रॉब्लम को मैं रिजॉल्व कर सकता हूं, simple brute force method, simple सा। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। यहां पे आपको लॉजिक लिखना पड़ेगा, किसका? इसका। इसका लॉजिक मैं अभी आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा, इसका लॉजिक हम कैसे लिख सकते हैं, पर फॉर लूप से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है? हाँ भैया ये मिनिमम फाइव में आंसर क्यों नहीं आएगा? मिनिमम फाइव में या फिर मिनिमम सिक्स में, आप ऐसा क्यों कह रहे हो? चलो मैंने कहा ये भी मान लेते हैं। मैंने कहा आप पहली गाय यहां पे बांधोगे, हाँ मिनिमम फाइव है तो one plus five six, six या उससे ज्यादा फिर आपको उसको बांधना पड़ेगा। क्लियर? हाँ तो अगली गाय यहीं पे आएगी, हाँ जी भैया, eight plus five thirteen, thirteen या उससे ज्यादा पे आपने देखा उसके बाद तो कोई स्टॉल प्रेजेंट ही नहीं है, तो आप उसको बांध ही नहीं सकते, इसलिए इन पे आपको आंसर नहीं मिलेगा और इन पे आपको आंसर मिल रहा है। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। यहां तक चमक रहा है? हाँ जी भैया यहां तक मुझे अच्छे से चमक रहा है। अब मैंने कहा यार इसमें हम Binary Search कैसे लगा सकते हैं। यहां तक हमने देख लिया अपने ब्रूट फोर्स मेथड को। अब इसमें हम कैसे सोचेंगे कि यार इसमें Binary Search लग भी सकता है नहीं लग सकता, वो कैसे पता चलेगा? मेन टास्क तो वही है। हाँ जी भैया बात तो सही कही आपने, यही होगा। हाँ जी भैया, तो मैंने कहा यार ये सिंपल है। अब देखो मुझे पता है सेम प्रॉब्लम, मुझे पता है कि यार जब मैं ऐसे ऐसे करके कर रहा हूं, ऐसे ऐसे करके आपके यहां यहां पे कुछ नंबर होंगे, क्लियर, पूरी लाइन में ऐसे ऐसे करके नंबर होंगे कि एक पे चेक किया, दो पे चेक किया, तीन पे, चार पे, पांच पे, छह पे, सात पे, अप टू जाता रहेगा। हाँ तो मुझे पता है बीच में ही मुझे कहीं पे आंसर मिल जाएगा जो मेरा फाइनल आंसर होगा। हाँ इसके इधर वाले मेरे मेरा आंसर नहीं निकाल पा रहे हैं। जब मैं तीन से आगे जाता था तो चार पांच छह सात आठ वो मेरा आंसर नहीं निकाल पा रहे थे, तो एक पार्ट तो मेरा आंसर नहीं निकाल पा रहा है। और अगर मैं दूसरी पार्ट की बात करूं वहां से मेरा आंसर निकल रहा है, इनसे भी आंसर निकल रहा था ना कि एक डिस्टेंस पे भी लगा के आप अपने आंसर को निकाल सकते हैं। अगर आप दो गायों को मिनिमम एक डिस्टेंस पे बांधते हो तब भी आपका आंसर आ जाएगा, आप मिनिमम दो पे कर रहे हो तब भी आपका आंसर आ जाएगा। तो मुझे पता है जब मैं इस साइड में हूं, इस साइड में, ठीक, मुझे पता है मेरा आंसर आ जा रहा है, तो उस केस में मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे राइट साइड को जंप करना पड़ेगा। क्योंकि मैं क्या चाहता हूं, क्यों, क्योंकि मैं चाहता हूं उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो थोड़ी बढ़े। ठीक, अगर मेरे एक पे आंसर आ रहा है तो मैं चाह रहा हूं कि यार काश वो दो पे भी आ जाए या काश वो तीन पे भी आ जाए, जितनी बड़ी वो डिस्टेंस होगी उतनी कम बार वो काउ लड़ेंगी। और जब मैं यहां पे हूं, यहां से अगर आंसर ही नहीं आ रहा है तो मैं क्या बोलूंगा, आपको कहां चलना है, लेफ्ट को। तो यही तो करता हूं मैं, यही तो करता हूं Binary Search में। Binary Search में क्या करता हूं, मैं मिड वाला एलिमेंट पकड़ता हूं, उस एलिमेंट के बेसिस में जज करता हूं मुझे लेफ्ट जाना है या राइट जाना है। हाँ जी, अगर आपका आंसर नहीं निकल रहा है उसके बेसिस पे कि मैं गाय को नहीं लगा सकता, तो आप क्या कहोगे, मुझे कहां जाना है, लेफ्ट साइड को। और अगर आपका आंसर निकल जा रहा है उस मिड वैल्यू से, तो आपको पता है कि हाँ यहां पे तो मुझे आंसर मिल जा रहा है। मान लो आप दो पे हो, आप कह रहे हो मुझे यहां पे आंसर तो मिल जा रहा है, लेकिन मैं चाह रहा हूं एक और बड़ी डिस्टेंस ऐसी हो कि मैं इनको और दूर कर पाऊं ताकि इनसे वो लड़े ना, क्या पता उससे भी मुझे आंसर मिल जाए। जैसे मुझे पता था एक से मुझे आंसर मिल जा रहा है, फिर भी मैं उसको बढ़ाया जा रहा था, फिर मुझे मैंने मुझे लगा दो से भी आंसर मिल सकता है, मैं उसे बढ़ाया जा रहा था, ऐसे ही तो मैं किधर को कूद रहा हूं, राइट साइड में। तो इससे मुझे क्या बेनिफिट मिलेगा कि मैं अपने आधे आधे केसेस को एलिमिनेट करता रहूंगा। तो बताइए चमका या नहीं चमका Aggressive cow, कैसे हमने इसको डिबग किया प्रॉब्लम को, फॉर लूप से हम कर दे रहे हैं। जब हम स्क्वायर रूट वाला निकाल रहे थे, याद है स्क्वायर रूट वाला, स्क्वायर रूट वाले में हम यही कर रहे थे, कर रहे थे नहीं कर रहे थे, एक लाइन बना रही थी ऐसे सेम ऐसे करके, बीच में कोई नंबर होगा जो बता देगा उसका स्क्वायर रूट है या नहीं है। जैसे हंड्रेड का ढूंढा था मैं, हंड्रेड का स्क्वायर रूट क्या होगा, तो मुझे पता है टेन, इसका क्या होता है, स्क्वायर रूट होता है। ठीक, 11, 12, 13, 14, 15, 16, इनका ये इसके स्क्वायर रूट नहीं हो सकते क्योंकि ये इससे बड़ा नंबर लाते हैं। ये इनकी प्रोबेबिलिटी है कि ये आंसर ला सकते हैं। जब ये यहाँ पे जो नंबर होते हैं, ये नंबर जब मैं इनका स्क्वायर करता हूं तो मुझे पता है ये इनसे छोटे निकलते हैं, तो मैं कहता हूं राइट साइड को कूदो, ठीक। ये वाले 100 से बड़ा नंबर लेके आते हैं तो मैं कहता हूं लेफ्ट साइड को कूदो। तो ऐसे करके मैं बीच में आता था। सेम कहानी मैं यहां पर कर रहा हूं, same same story. I hope आपको ये समझ आया होगा जो हमारा लॉजिक है। हमें बस इसको कन्वर्ट करना है। देखो जब भी आपको लगे, जब भी आपको लगे कि आपके पास एक लाइन है जिसमें आपका आंसर निकल सकता है, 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 और फिर वो फाइनली निकल गया, ठीक। और उस लाइन के बाद आपको लग रहा है कि आंसर नहीं निकल सकता, नहीं निकल सकता, नहीं निकल सकता, नहीं निकल सकता, तो यहां पे आप लेफ्ट राइट जा सकते हैं, ठीक। यहां पे आप लेफ्ट राइट, सॉरी ये राइट ये लेफ्ट, ऐसे कामों पे आपको लेफ्ट और राइट आप इजीली जा सकते हैं। क्लियर? अब जरूरी नहीं है कि आपकी लाइन ऐसी है और यहां पे आंसर निकल रहा है, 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 यहां पे भी निकल रहा है, उसके बाद निकलना बंद हो गए, उसके बाद निकलना बंद हो गए, तो ऐसी भी आपकी कंडीशन हो सकती है। तो इस केस में आप निकाल, आंसर निकालने के लिए राइट में जाओगे, इसमें आप लेफ्ट में आओगे। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो क्वेश्चन के बेस में आपको वो प्रॉब्लम को ट्विस्ट करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा वो प्रॉब्लम में क्या क्या रहा है। और जब अगर आपको समझना है, देखो थोड़ी कंफ्यूजिंग ये लाइनें होती है कि मिनिमम ऑफ मैक्सिमम, तो वहां पे आपको जो एग्जाम्पल दिए होंगे उससे आपको समझना पड़ेगा ये बोल क्या रहा है। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब आप में से कुछ बच्चे इसमें कंफ्यूज होंगे कि मैंने मिनिमम वाला क्यों लिया, कि मिनिमम एक डिस्टेंस, मिनिमम दो डिस्टेंस। पिछले वीडियो में जब मैं बुक एलोकेशन कह रहा था तो वहां पे मैं कह रहा था कि मैक्सिमम एक पेज, मैक्सिमम दो पेज, मैक्सिमम तीन पेज, और इसमें मैं कह रहा हूं मिनिमम एक डिस्टेंस, मिनिमम दो डिस्टेंस, मिनिमम तीन डिस्टेंस। मैंने कहा ये बहुत ही शॉर्ट ट्रिक है आपको पहचानने का। सुनिए, क्वेश्चन ऐसा दिया रहेगा, प्रॉब्लम ऐसी दी रहेगी, इसमें इसने क्या कह रखा, minimum distance between any two of them is maximum possible. तो मिनिमम अंदर आ रहा है और उसके बाहर वाला मैक्सिमम बाहर आ रहा है। बुक एलोकेशन में उल्टा था, वो ऐसे था। अगर आप उस क्वेश्चन को रीड करोगे तो मैक्स वाला अंदर आएगा, मिन वाला बाहर आएगा, अगर आप उस क्वेश्चन को रीड करोगे। इसलिए मैं यहाँ पे ये कह रहा हूं कि minimum distance between any two of the cow, minimum distance between any two of the cow is maximum possible. तो मैंने यहाँ पे इन काउ के बीच में मिनिमम डिस्टेंस निकालने की कोशिश करी तो वो निकली थी एक। तो आपको यहां से आप पता लगा सकते हो कि मुझे एक को ही इनके बीच में मिनिमम डिस्टेंस वाले को ही लेना है, कि मिनिमम एक डिस्टेंस, मिनिमम दो डिस्टेंस। क्लियर है? हाँ जी भैया। जो बुक एलोकेशन वाला था उसमें प्रॉब्लम में ये था, ठीक, कि maximum books allocated to a student is minimum, ऐसा करके था ना। हाँ, तो मैक्सिमम उसमें पहले आ रहा था, मिनिमम बाद में आ रहा था, तो इसलिए हमने उसमें ये किया था। I hope ये स्टेटमेंट आपको क्लियर हुई होगी, लेकिन इसको रटना नहीं है, आपको समझना है, इसको ब्रेक डाउन करना है कि कैसे हमने इसको कन्वर्ट किया। क्लियर है? क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो मैंने कहा इसको सॉल्व कर लेते हैं।
इसको इससे बढ़िया नेक्स्ट पेज में ही सॉल्व कर लेते हैं। एक दो चार आठ नौ। अब इसको इससे सॉल्व कैसे करेंगे? सेंस बना रहा है? हाँ जी भैया बना रहा है। देखो ये प्रॉब्लम ना ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होती है, रटने की जरूरत नहीं है, बैठो ड्राई रन करो और ज्यादा समझ आएगा, तुम्हें कई नई चीजें पता चलेंगी। जब मैंने भी इनको सीखा था पहली बार तो यार मुझे बहुत अनकंफर्टेबल फील हुआ था, मुझे भी समझ नहीं आता था मिन मैक्स, लेकिन जब मैं बैठा ढाई तीन चार घंटे मैंने खुद से लगाए एक प्रॉब्लम को तोड़ने में, समझने में, एज केसेस देखने में, तो वो ना और ज्यादा आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाएगी इस प्रॉब्लम की ओर। क्लियर है? हाँ, मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करना सिखा दूंगा, प्रॉब्लम सॉल्व करना सिखा दूंगा, code भी सिखा दूंगा, पर जब तक आप खुद से एफर्ट नहीं दोगे तो आप नया क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे। क्लियर? हाँ भैया। तो एक दो चार आठ नौ, सही है? हाँ भैया यही था। इस टाइप से आपको एरे दे रखा है। क्लियर? मैं इसमें क्या कर रहा था, स्टार्टिंग पॉइंट में कहां से ले रहा था, मिनिमम एक डिस्टेंस, फिर दो डिस्टेंस, तीन डिस्टेंस, तो मेरा कहीं पे जाके एंड होगा। ये अगर मैं स्टार्ट ले लूं, स्टार्ट पे वन से कट करता हूं तो एंड कहां से करूं, एंड मैक्सिमम कितना हो सकता है आंसर, ये एंड कहां तक जा सकता है? जाहिर सी बात है जो स्मॉलेस्ट नंबर होगा और जो ग्रेटेस्ट नंबर होगा, जो उनका डिफरेंस होगा वही यहां पे आएगा, ये वही तो आएगा यहाँ पे। यहाँ पे आप क्वेश्चन में क्या कर रहे हो कि दो गायों को मैं मिनिमम एक डिस्टेंस पे बांध रहा हूं, दो गायों को मैं मिनिमम दो डिस्टेंस पे बांध रहा हूं, दो गायों को मैं मिनिमम तीन डिस्टेंस पे बांध रहा हूं, ठीक। तो आप इसमें मैक्सिमम कहां तक जा सकते हो, एक गाय को आप मैं यहां पे बांध दूं और एक गाय को मैं यहां पे बांध दूं, तो इनके बीच की जो डिस्टेंस होगी वो कितनी होगी, आठ, वही आ सकती है। इससे ऊपर तो नहीं जा सकती कि पहली गाय को यहां पे बांधना अगली गाय, गाय को बाहर, ऐसे तो नहीं कर सकते। तो एंड पॉइंट आपका क्या होगा, एट होगा। क्लियर है? क्लियर है, ये चमक रहा है कि एंड पॉइंट क्या होगा, स्टार्टिंग पॉइंट क्या है। स्टार्टिंग पॉइंट है कि मिनिमम एक डिस्टेंस पे अगर मैं दो गाय को बांधू क्या मेरा आंसर निकल सकता है, मिनिमम दो डिस्टेंस पे अगर अपनी गाय को बांधू क्या उनका आंसर निकल सकता है, मिनिमम तीन डिस्टेंस। ऐसी अगर मैं, मेरे पास दो ही गाय हैं तो उनको मैं कहां बांध सकता हूं, एक को यहां बांध सकता हूं वर्स्ट केस में और एक को यहां बांध सकता हूं। फर्स्ट पोजीशन और लास्ट पोजीशन, जो उनके बीच का डिफरेंस है वो यहां पे आ जाएगा। क्लियर है? यहीं पे बांध सकते हो आप गाय को। हाँ जी भैया, उसके बियॉन्ड तो नहीं जा सकते। अगर आप उसके बियॉन्ड जाने की कोशिश करते हो, मान लो आप नॉन डिस्टेंस पे चेक करते हो तो आपको पता है पहली गाय तो आपकी यहां बन जाएगी, दूसरी गाय आप कहीं बांध ही नहीं सकते, इसलिए मैंने उसको वहां पे एट लिखा है। क्लियर है? हाँ जी भैया अब क्लियर है। तो इसको हटा देते हैं। तो ये किस किस का माइनस होगा, जो मिनिमम वैल्यू होगी एरे में और जो मैक्सिमम वैल्यू होगी, जो उनका डिफरेंस होगा वो यहां पे आएगा। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर है। चमक रहा है? हाँ जी भैया चमक रहा है। अब इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके मिड में जाऊंगा तो स्टार्ट इक्वल टू लिख देता हूं, स्टार्ट इक्वल टू लिख देता हूं जीरो, सॉरी वन। एंड, एंड कहां पे आपका भैया एट पे। मिड, मिड पे आया मैं, मिड पे आया, ये मिड है आपका। मिड क्या बन जाएगा आपका, फोर बन जाएगा। हाँ, अब मैं इसमें सेम कहानी पूछ रहा हूं इसको, सेम स्टोरी। अगर मैं गायों को मिनिमम चार चार के डिस्टेंस पे रखूं तो क्या वो पॉसिबल है? तो मैंने कहा चलो देखते हैं। तो पहली गाय को तो मैं एक पे रख दूंगा, उसको तो रखना पड़ेगा। अगली गाय को कहां पे रखूंगा? अगर पहली को यहां पे रख दिया तो अगली को कहां पे रखना पड़ेगा? पांच या उससे बड़ा, वन प्लस फोर पांच या उससे बड़ा। तो मैंने कहा दो चार, चार पे भी नहीं रख सकता, कहां पे रख सकता हूं? एट पे। तो मैं अगली वाली गाय को एट पे रख दिया। क्लियर है? हाँ। अगली वाली को कहां रख सकता हूं? Eight plus four twelve, twelve या फिर उससे ज्यादा, पॉसिबल ही नहीं है। तो मतलब मैं यहां पे तीन गायों को रख ही नहीं सकता। मुझे तीन गाय रखनी थी ना, पर मैं कितनी गाय रख पा रहा हूं? दो ही गाय रख पा रहा हूं। तो मुझे इसमें क्या करना पड़ेगा? छोटा करना पड़ेगा अपनी डिस्टेंस को। अभी मैं तीन चार लेके चल रहा था तो मुझे छोटा करना पड़ेगा, तभी वो उसके अंदर फिट आ पाएंगी। आएंगी नहीं आएंगी? अभी मैं कह रहा था कि मिनिमम चार चार के डिस्टेंस पे उन्हें रखो, तीन गायों को रखना था, आ नहीं पा रही है, तो आपको क्या करना पड़ेगा? जो डिस्टेंस उसको कम करना पड़ेगा, तभी उसके अंदर आ पाएंगी। बिल्कुल लॉजिकल है। हाँ जी भैया लॉजिकल है। तो मुझे किधर को कूदना पड़ेगा? लेफ्ट साइड में कूदना पड़ेगा। हाँ जी भैया, तो लेफ्ट साइड में कैसे कूदते हैं बताइए? N equal to mid minus one, ये मेरा आ गया। तो अब मेरे पास रहा ये वन से लेके थ्री तक, इसके बीच का मिड टू। क्लियर है? हाँ जी। अब मैंने कहा इनकी, इनको दो दो के मिनिमम डिस्टेंस पे बांधो, दो दो के। तो पहली गाय को तो एक पे ही बांधूंगा यहां पे। क्लियर है? हाँ। अब अगली वाली को कहां पे बांधू? अगली वाली को कहां पे बांधू? एक प्लस दो तीन, तीन होता है तो मिनिमम तीन, तो ये तो नहीं है, यहां पे मैं बांध सकता हूं। क्लियर है? हाँ भैया, क्योंकि ये मिनिमम तीन डिस्टेंस पे इस पे है। मिनिमम तीन मतलब कम से कम तीन, उससे ज्यादा भी चलेगा। फिर अगला वाला कहां पे बांधूंगा? अगर ये चार पे बांधा, अगला वाला कहां पे बांधूंगा? मिनिमम चार प्लस दो छह, मिनिमम छह पे मुझे उसको बांधना पड़ेगा। तो ये आ गया एट पे मैंने उसको बांध दिया। तो मैं देख पा रहा हूं कि मैं तीन गायों को क्या कर पा रहा हूं, बांध पा रहा हूं। क्लियर है? हाँ जी भैया, ये मुझे क्लियर है। तो इससे क्या मेरा आंसर निकल रहा है? हाँ जी भैया, इससे मुझे मेरा आंसर निकल रहा है कि मुझे तीन गायें बांधनी थी और मैं तीनों को बांध पा रहा हूं। तो मैं एक आंसर वेरिएबल ले लेता हूं और उसमें इस टू को रख देता हूं कि भाई मैं टू से भी आंसर निकाल पा रहा हूं। क्लियर? अब मिनिमम दो डिस्टेंस में तो मैं आंसर निकाल पा रहा हूं, पर उसको क्या चाहिए आंसर में? जितनी बड़ी ये, ये वाली वैल्यू हो उतना उसके लिए बेनिफिट होगा, होगा नहीं होगा? हाँ जी भैया, क्योंकि दो दो पे तो मैं आंसर निकाल दे रहा हूं, क्या पता मैं तीन पे भी आंसर निकाल दूं, क्योंकि उस मिनिमम का मैक्सिमम, वो मैक्सिमम चाहता आपका आंसर। हाँ जी भैया, तो मैं क्या कह रहा हूं, उसको और बढ़ा दो, उसको और बढ़ा दो। तो मैं क्या बोलूंगा, यहां से किधर को जाना आपको? राइट साइड को जाना है, राइट साइड को। क्लियर है? क्लियर है। मैंने कहा दो से आपका आंसर निकल रहा है, निकल रहा है। अगर मैं उनको दो दो के डिस्टेंस मिनिमम पे बांधू तो मुझे मेरा आंसर मिल जा रहा है। तो मैं यही चाहूंगा ना, क्या पता कोई एक आंसर हो जो उनको और दूरी पे मैं इनको बांधू तो ये बंध पाए और आपस में लड़ी भी ना, क्योंकि ये क्या है, Aggressive cow. तो मैंने बोल दिया अब मैं इनको मिनिमम तीन तीन की डिस्टेंस पे बांधूंगा। देखो अब मुझे पता है स्टार्ट क्या हो गया होगा मेरा, मिड प्लस वन कितना होता है आपका, थ्री हो जाएगा। हाँ स्टार्ट भी थ्री है एंड भी थ्री है, तो मिड भी क्या होगा आपका, थ्री होगा। क्लियर है? हाँ, क्योंकि यहाँ पे मिड क्या था, टू था, start equal to mid plus one, तो थ्री बन गया आपका। अब मैंने, मैंने कहा है उनको मैं मिनिमम तीन तीन की डिस्टेंस पे बांधूंगा। तो पहली गाय को कहां पे बांधूंगा, सबसे पहले को तो यहीं पे बांधूंगा, अगले वाले को कहां पे बांधना है, एक एक प्लस तीन चार, तो मैं उसको मिनिमम चार पे बांध सकता हूं। अगले वाले को चार प्लस तीन सात, मतलब आठ पे बांध सकता हूं। क्लियर है? क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो मतलब मैं तीन से भी बांध पा रहा हूं, हाँ जी भैया बांध पा रहा हूं। जब बांध पा रहा हूं तो इसमें अपडेट कर तुमने आंसर को कि मेरा आंसर ये हो सकता है, हाँ जी भैया हो सकता है। जब तीन से आंसर निकल रहा है, मिनिमम तीन तीन से भी आंसर निकल रहा है, तो मैं क्या चाहता हूं कि एक और बड़ी वैल्यू की ओर में जाऊं, क्या पता चार चार पांच या किसी और में आंसर निकले, यही करूंगा। तो मैं क्या क्या बोलूंगा, अगर मेरा स्टार्ट भी तीन है और एंड भी तीन है, तो मैं क्या बोलूंगा, एक बड़ी वैल्यू को उठाने की कोशिश करो। किधर को कूदो, राइट साइड को। राइट साइड में जाता हूं ना जब मुझे अपनी वैल्यू को बढ़ाना पड़ता है। हाँ, जब मैं राइट साइड में कूदूंगा तो स्टार्ट बन जाएगा मेरा कितना, चार। और जैसी स्टार्ट की वैल्यू एंड से बड़ी होती है मेरा लूप ब्रेक हो जाता है और जो वहां पे आंसर होता है वो मुझे प्राप्त हो जाता है। बताइए ये स्टेटमेंट क्लियर है या नहीं है? ये स्टेटमेंट क्लियर है? हाँ जी भैया, ये मुझे अब क्लियर हो चुका है। एक एग्जांपल और देखते हैं और फिर इसको सॉल्व करते हैं। अब हम इस एग्जांपल से इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। हमारे पास स्टॉल दिए हैं, ठीक, पांच स्टॉल हैं और फिर से मेरे पास कितनी गाय हैं, तीन ही गाय हैं। इनको मुझे इन स्टॉल के अंदर डालना है। कैसे मैं बांधूंगा? अब भैया आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे दस लिखा हुआ, यहाँ पे एक लिखा हुआ, यहाँ पे दो, यहाँ पे सात, यहाँ पे पांच। भैया पिछले वाले में तो ये सॉर्टेड ऑर्डर में थे, एक दो चार आठ नौ, इसमें तो ये सॉर्टेड ऑर्डर में ही नहीं है। तो मैं आंसर कैसे निकालूंगा? क्या ये कंपलसरी या सॉर्टेड ऑर्डर में होने चाहिए? मैंने कहा ये कंपलसरी नहीं है क्वेश्चन में, ये प्रॉब्लम में क्या नहीं है, कंपलसरी नहीं है। तो मैंने क्या बोला, सेम दिक्कत हम यहां पे भी करेंगे। देखो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इस तरीके से होगा, ये हमारा दस मीटर पे तो इसको मैं दस मीटर पे लिख देता हूं, ये हमारा एक मीटर पे, इसको एक मीटर पे, ये हमारा दो मीटर पे तो ये हमारा दो मीटर, ये अगला हमारा सात मीटर, ये हमारा सात मीटर, ये अगला पांच, रुको इसको थोड़ा सही कर लेते हैं, ये अगला पांच, ये अगला सात, ऐसे करके ये लगे हमारी लाइन में। मुझे तीन गायों को यहां पे असाइन करना है, तो मैं यही चाहूंगा वो मैक्सिमम डिस्टेंस अपने रहे, है ना, ताकि वो क्या ना करे, लड़ाई ना करे, जितनी दूर वो रहेंगे आपस में उतना मेरे लिए सही होगा, है ना। बहुत सारे केसेस मेरे बनने वाले हैं। तो मुझे पता है कि ये इस टाइप में दिखने वाला है कि one two five seven ten, clear है? हाँ जी भैया क्लियर है। पर यहां पे ये कैसे फॉर्म में दे रखे हैं, ten one two seven five.
अब मैं इसमें ऐसा नहीं कर सकता कि पहली गाय को मैंने टेन पे बांध दिया कि अगली को मैं एक पे बांध सकता हूं, उस हिसाब से मेरा क्या नहीं बनेगा, लॉजिक क्रिएट नहीं होगा। यहां पे मैं अपने लॉजिक को कैसे चला रहा था कि मैंने मैंने बोला पहली गाय को मैंने एक पे बांध दिया, अगली वाली को मिनिमम दो डिस्टेंस पे, तो मैं एक प्लस दो तीन, तो यहीं पे चेक कर लेता था कि तीन कहां पे आने वाला है या फिर उससे बड़ा, क्योंकि यहां पे क्या था, सॉर्टेड ऑर्डर में वैल्यू दी गई थी, तो मेरे लिए वो क्या था, बेनिफिशियल था, पर यहां पे वो बेनिफिट नहीं है इस वाले एग्जाम्पल में। अगर मैं टेन पे अपनी पहली गाय को रख लेता हूं और फिर मैं बोलता हूं कि अगली गाय मिनिमम एक डिस्टेंस पे होगी उसकी, तो मिनिमम क्या हो सकता है उसका, ग्यारह की ग्यारह की और बात कर रहा है फिर नौ की और बात कर रहा है, मुझे पता ही नहीं है, मुझे पता ही नहीं है। तो मुझे इसमें क्या करना पड़ेगा, पहले इस टाइप के क्वेश्चन में सबसे पहले इसको सॉर्ट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, सॉर्ट। कैसे सॉर्ट करना पड़ेगा, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। तो सबसे पहला काम हमारा यही होगा Aggressive cow में कि भैया इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर दीजिए इस तरीके से, क्योंकि मुझे पता पहली गाय को मैं एक पे बांध दिया, उसके बाद उसने मुझे कहा कि मिनिमम दो डिस्टेंस पे बांध दो, तो मुझे पता मिनिमम दो डिस्टेंस कितना होगा, एक प्लस दो तीन, तो मिनिमम तीन, ये उसका आंसर हो जाएगा। हो जाएगा नहीं हो जाएगा? हाँ, क्योंकि उसने कहा मिनिमम दो डिस्टेंस पे बांधना है, तो एक प्लस दो तीन, तो मिनिमम तीन पे मुझे उसको बांधना ही बांधना है। तो मिनिमम तीन कहां पे आ रहा है, नहीं यहाँ पे, तो ये उसका मिनिमम तीन हो सकता है, हो सकता नहीं हो सकता, हाँ, तो ये उसका आंसर हो जाता। लेकिन जब वो टेन वाला था, टेन वाला ऐसा था, ten one two seven five ऐसे करके, तो अगर मैं टेन वाले की बात करता, टेन में मैं कैसे पता करता, वो कहता कि मिनिमम इसके एक डिस्टेंस पे या फिर मिनिमम दो डिस्टेंस पे कर बात करता, तो क्या वो बारह की बात कर रहा है या फिर वो आठ की बात कर रहा है, पहले मैं वही कंफ्यूज हो जाता। चलो मान लो आठ की बात कर रहा है, तो फिर मैं क्या यहाँ आठ ढूंढता, आठ आठ, तो मैं देखता अच्छा ये भी उसका आंसर हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, क्योंकि ये, ये भी उससे मिनिमम दो डिस्टेंस पे, ये भी उससे मिनिमम दो डिस्टेंस पे, ये भी, ये भी, तो ये मेरे थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता। उससे बड़ी मैंने क्या किया, मैंने कहा पहले उसको सॉर्ट कर दो, क्या कर दो, सॉर्ट कर दो ऐसे, क्योंकि मुझे पता है कि अगर मैं पहली गाय को यहां पे बांध दूंगा तो उसके बाद मैं इनको आराम से असाइन कर सकता हूं इस तरीके से। तो सबसे पहले आपको इसमें क्या करना है, इसको सॉर्ट करना है। क्लियर है? हाँ जी भैया, यहां पे भी हम सेम काम कर रहे हैं कि मिनिमम एक डिस्टेंस पे क्या मेरा आंसर निकल सकता है, या मिनिमम दो पे निकल सकता है, मिनिमम तीन पे निकल सकता है, या मिनिमम चार पे निकल सकता है। वही ब्रूट फोर्स आप यहां पे भी अप्लाई कर रहे होंगे जब आपने इसको एक बार सॉर्ट कर दिया। अब इस पर लगाते हैं हम अपना मेथड जो हमने अभी तक यूज किया। अगर अपने मेथड को यूज करने की बात करूं तो भैया एक स्टार्टिंग पॉइंट होगा, एक एंड पॉइंट होगा। तो स्टार्टिंग को वन ले लेता हूं, हाँ, और एंड को क्या लूंगा, मिनिमम एक एक की डिस्टेंस पे। अब मैक्सिमम डिस्टेंस कितना हो सकता है उनके बीच का, टेन माइनस वन नाइन, यही होगा है ना, कि मिनिमम एक डिस्टेंस पे दो गायों को बांध रखा है, मिनिमम दो डिस्टेंस पे दो गायों को बांध रखा है, मिनिमम तीन डिस्टेंस पे, तो मैक्सिमम कितना डिस्टेंस तक जा सकती है, पहले को यहां पे रख सकता हूं, लास्ट को यहां पे रख सकता हूं, तो उनके बीच की डिस्टेंस नाइन होगी, तो इसलिए एंड की वैल्यू नाइन। क्लियर है? क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। मैंने कहा इसका मिड क्या होगा, बीच में होगा। स्टार्ट की वैल्यू क्या है, वन है, एंड की वैल्यू क्या है, नाइन, मिड, मिड क्या हो जाएगा, पांच हो जाएगा, नौ एक दस पांच, मिनिमम पांच पांच की डिस्टेंस पे उन्हें उन्हें रखना है। तो पहली गाय को मैं कहां पे रख सकता हूं, वन पे रख सकता हूं, हाँ जी भैया। अगली वाली को कहां पे रख सकता हूं, मिनिमम पांच का है, एक एक प्लस पांच छह, तो मिनिमम छह पे आपको अगली गाय को रखना पड़ेगा। मैं गया गया, मैंने कहा यहां पे मैं रख सकता हूं, ठीक। अगली वाली को कहां पे रखोगे, मिनिमम पांच क्या रखा है, seven plus five twelve, minimum आपको उसको ट्वेल्व पे तो रखना ही रखना है। आपने देखा नहीं रख सकता, जब मैं नहीं रख सकता मिनिमम फाइव डिस्टेंस पे, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, उस डिस्टेंस को कम करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। जब कम करना पड़ता है तो किधर को जाना पड़ता है, लेफ्ट को, है ना। अगर मैं कह रहा हूं कि इन दो गायों को पांच पांच के मिनिमम डिस्टेंस पे रखना है, नहीं रख पा रहा हूं सर, दो ही गाय आ पा रही है, तीन गाय नहीं आ पा रही है, तो मैं ये बोलूंगा ना उनके मिनिमम डिस्टेंस को कम करो। हाँ जी भैया, तो मैंने इसको क्या बोला कि आप लेफ्ट साइड में आ जाइए। जब मैं लेफ्ट साइड में आता हूं तो क्या करता हूं मैं, end equal to mid minus one, मतलब फोर। अब मेरे पास मुझे पता है वन से लेके फोर तक, इसका मिड कितना हो जाएगा, चार एक पांच दो, क्लियर। मिनिमम दो दो की डिस्टेंस पे पहली गाय को एक पे रखा, अगली वाली को कहां पे रख सकता हूं, मिनिमम दो दो की डिस्टेंस पे, एक दो तीन, मतलब यहां पे रख सकता हूं मैं। अगली वाली को कहां पे रख सकता हूं, पांच दो सात, सात पे रख सकता हूं, रख सकता हूं। हाँ, कैसा है पांच सात, मैंने कहा एक वन प्लस टू थ्री, तो मिनिमम थ्री पे तो मुझे रखना ही रखना है। यहां पे नहीं रख सकता क्योंकि टू है, यहां पे रख सकता हूं क्योंकि मिनिमम थ्री तो है, तीन या तीन से बड़ा, तो यहां पे मैं रख सकता हूं, तो यहां पे रख दिया। अगली वाली को कहां पे रख सकता हूं, जब पांच पे रख दिया, पांच दो सात, मिनिमम सात पे तो रखना ही रखना है, तो सात ही मिल गया तो सात पे रख दिया। तो मुझे पता चला मेरा दो से आंसर निकल सकता है। जब मेरा आंसर दो से निकल सकता है, ठीक, कि जब मैं उन्हें मिनिमम दो दो की डिस्टेंस पर रख रहा हूं, मुझे पता मेरा आंसर निकल पा रहा है, तो मैं क्या चाहूंगा कि भाई इसके बीच की डिस्टेंस थोड़ा बड़ा कर दीजिए, तो भाई इस दो को मैं बड़ा करना चाहूंगा, तो मैं किधर को कूदूंगा, राइट साइड को। क्लियर है? हाँ जी, मुझे पता है जब आंसर निकलता है तो मैं राइट साइड को जाता हूं, जब आंसर नहीं निकलता तो लेफ्ट साइड को आ जाइए बस। तो जब मैं राइट साइड को जाता हूं तो मैं क्या करता हूं, start equal to mid plus one, इधर को जाना है तो ये तीन हो गया। अब मेरे पास ये रहा तीन से चार, इसका मिड क्या होगा, तीन ही होगा, मिनिमम तीन तीन की डिस्टेंस पे। तो पहली को एक पे रख सकता हूं, हाँ। अगली को कहां पे रख सकता हूं, चार या उससे बड़ा, एक प्लस तीन चार, चार या उससे बड़ा, मतलब पांच पे रख सकता हूं। अगली वाली को कहां पे रख सकता हूं, पांच या तीन आठ, आठ या उससे बड़ा, तो मतलब दस पे रख सकता हूं। तो मतलब मैं तीनों गाय को यहां पे भी रख पा रहा हूं, किस पे, जब मेरे मिड की वैल्यू तीन है। क्लियर है? जब मैं कह रहा हूं उनके बीच की मिनिमम डिस्टेंस तीन हो, तब भी मैं अपनी गायों को रख पा रहा हूं सुरक्षित। तो मैंने कहा मेरा आंसर अपडेट होके तीन हो जाएगा। जब मेरा आंसर निकलता है तो मैं क्या बोलता हूं, मिनिमम डिस्टेंस को और इंक्रीज करने की कोशिश करिए, राइट साइड में जाइए। क्लियर है? क्लियर है? हाँ। जब मैं राइट साइड में जाता हूं तो क्या करता हूं, start equal to mid plus one, mid की वैल्यू थ्री थी, थ्री प्लस वन फोर। अब स्टार्ट भी फोर है, एंड भी फोर है, तो मिड भी क्या आएगा आपका, फोर ही आएगा। हाँ जी भैया, तो मैं कह रहा हूं मिनिमम चार चार की डिस्टेंस पे उन्हें रखने की कोशिश करो। तो पहले को एक पे रखूंगा, हाँ, अगले को कहां पे रखूंगा, एक चार पांच, पांच या उससे बड़ा, अगली वाले को कहां पे रखूंगा, पांच या चार, नौ, नौ या उससे बड़ा, मतलब मैं यहां पे रख सकता हूं। क्लियर है? तो मतलब मैं चार मिनिमम डिस्टेंस पे भी उन गायों को रख सकता हूं। जब रख सकता हूं तो मेरा आंसर अपडेट होकर चार हो जाएगा। जब आंसर निकल जाता है तो मैं किस साइड को मूव करता हूं, राइट साइड को। तो राइट साइड को मूव करने के लिए क्या होता है, start equal to mid plus one, मतलब पांच। जैसे स्टार्ट की वैल्यू आपकी ग्रेटर हो गई किससे, एंड से, मुझे अपने लूप को ब्रेक कर देना है। अब अगर आपके पास इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो हम इसको रिजॉल्व इजीली कर सकते हैं। अब चलो चलते हैं इसको code में हम इसको कैसे कन्वर्ट कर लेंगे code में। क्लियर? हाँ, मुझे गिवन क्या क्या है, मुझे स्टॉल्स गिवन है, ठीक, स्टॉल्स गिवन है, इसका जो भी साइज है एन वो भी गिवन रहेगा, कितनी काउस मेरे पास है वो मेरे को गिवन रहेंगी। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब मेरा प्रॉब्लम कहां से स्टार्ट होगा, मैं पहले एक स्टार्ट वेरिएबल ले लूंगा, स्टार्ट, हाँ जी, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। तो स्टार्ट को क्या रखूंगा, वन, मिनिमम एक एक डिस्टेंस पे, और एंड की वैल्यू क्या रखूंगा वो अभी हम रखते हैं। क्लियर? फिर एक मिड होगा और एक जो मैं फाइनल आंसर अपना दे रहा हूं। क्लियर है? हाँ जी। मैंने कहा था जो एरे आपको दिया रहेगा उसको सबसे पहले सॉर्ट कर दो, उसको सबसे पहले सॉर्ट कर दो। तो यहां पे मैं लिख देता हूं सॉर्ट एरे, सॉर्ट स्टॉल्स, इसको पहले मुझे सॉर्ट करना है इंक्रीजिंग ऑर्डर में। क्लियर? इसको हम अपने प्रोग्राम में सॉर्ट कर देंगे। क्लियर है? हाँ, इसको सिर्फ मैं लिख रहा हूं, ये सॉर्ट करना है मुझे इंक्रीजिंग ऑर्डर में। मैं बोल रहा था ना, जब भी आपको ये एरे दिया रहेगा तो सबसे पहले इसको सॉर्ट करो इंक्रीजिंग ऑर्डर में। क्लियर? हाँ, तो वही मैं सबसे पहले कर रहा हूं। अब एंड की वैल्यू क्या होती है, एंड की वैल्यू यही होती है जो स्टॉल्स की n minus one minus stall zero, यही होती है एंड की वैल्यू। एंड की एंड की वैल्यू क्या होती है, टेन माइनस वन नाइन, वही मैंने यहां पे करा है। ये हो चुका है साइन। हाँ, अब इसके बाद लिख सकता हूं कि while start less than equal to end, जब तक रहे। क्लियर है? हाँ, सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ता है भैया, मिड की वैल्यू निकालनी पड़ती है। तो मिड की वैल्यू निकाल सकता हूं, start plus end minus start divided by two, लिख सकता हूं। हाँ, अब एक बार हमें अगर मिड वाला मिल जाता है तो उसके बाद हमें क्या करना पड़ता है वो हम देखते हैं। अगर मुझे मिड की वैल्यू पता चल जाती है, जैसे मैंने, मैंने यहां पे देखा मुझे मिड की वैल्यू फाइव मिली थी, मिली थी ना मिली थी? हाँ जी भैया फाइव मिली थी। तो इसका मतलब क्या है कि मैं उनको मिनिमम पांच पांच की डिस्टेंस पे रखूंगा, रखूंगा नहीं रखूंगा? हाँ जी भैया रखूंगा। तो मैं पहली गाय को कहां पे रखता हूं, यहां पे रखता हूं फर्स्ट पोजीशन में। हाँ, अगली वाली गाय कहां पे आएगी, मिनिमम पांच डिस्टेंस पे इससे होनी चाहिए। तो वन प्लस फाइव सिक्स, तो मुझे एक ऐसा नंबर चाहिए जो सिक्स या उससे बड़ा हो। तो क्या ये सिक्स सिक्स से बड़ा है? नहीं, तो यहां पे गाय नहीं आ सकती। क्या ये सिक्स सिक्स से बड़ा है? नहीं, तो गाय यहां पे नहीं आ सकती। क्या ये सिक्स सिक्स से बड़ा है? उसने कहा है, तो मैंने कहा अगली गाय सेवन पोजीशन पे आ रही है। क्लियर है? हाँ, अब अगली वाली गाय किस डिस्टेंस पे आएगी? सेवन है, हाँ, तो मिनिमम पांच डिस्टेंस, तो मतलब मिनिमम बारह या उससे बड़ा अगर कोई नंबर मिलता है, मैं वहां पे अपनी गाय को रख सकता हूं, रख सकता नहीं रख सकता। तो मैंने कहा क्या ये बारह है? नहीं है। उसके बाद ये खत्म, तो मुझे पता है मैं सिर्फ दो ही गाय को रख पा रहा हूं। काउंट क्या है? दो, दो ही गायों को रख पा रहा हूं, जबकि मुझे कितनी गाय रखनी थी? तीन। तो मतलब जब भी मेरे काउंट की वाली की वैल्यू ठीक लेस देन हो मेरे के से, ठीक, तो मतलब मैं असाइन नहीं कर पा रहा हूं। जब नहीं कर पा रहा हूं तो मैं किधर को मूव करता हूं, बोलता हूं लेफ्ट साइड में आइए, अपनी डिस्टेंस को थोड़ा कम करिए। हाँ, तो मैं क्या कर देता हूं, n equal to mid minus one, यही करता हूं, यही करता नहीं करता? हाँ जी भैया यही करता हूं। और अगर काउंट की value greater than equal to क्या हो, के हो, तो मैं किधर को बोलूंगा कि आप राइट साइड को जाइए। कैसे, अब देखते हैं। मैंने कहा अगर मेरी मिड की वैल्यू, इसको मैं रब कर लेता हूं, मान लीजिए मेरी मिड की वैल्यू क्या आ गई है, टू आ गई है, ठीक। तो पहली गाय को कहां पे असाइन करूंगा, यहां पे असाइन कर सकता हूं वन पे। हाँ, अगली वाली को कहां पे करूंगा, मिनिमम दो डिस्टेंस का है, एक का दो तीन, तीन या उससे बड़ा नंबर अगर आपको मिल गया तो वहां पे मैं उसको असाइन कर दूंगा। क्या ये तीन है उससे बड़ा है? नहीं। क्या ये तीन है उससे बड़ा है? हाँ। ये क्या है, पांच है। तो यहाँ पे मैं अपनी गाय को रख सकता हूं क्योंकि मुझे पता है इनके बीच की डिस्टेंस क्या है, चार है, मतलब जो मिनिमम दो डिस्टेंस वाला है उसका क्राइटेरिया वो फुलफिल कर रहा है। तो अगली वाली को मैं वहां पे डाल सकता हूं। अब अगली वाली को मुझे पता है एक पांच पे आ गई है, अगली वाली कहां पे आएगी, मिनिमम सात पे, सात या उससे बड़ा, तो मैं उसको क्या यहां पे रख सकता हूं? हाँ मैं रख सकता हूं। तो तीन गायों को मैं अभी तक ऑलरेडी असाइन कर चुका हूं। अब मैं अगर मैं चाहूं तो और भी गायों को असाइन कर सकता हूं। अगर मैं यहां पे भी पहुंच गया तो यहां पे भी मैं असाइन कर सकता हूं। सात दो नौ, मिनिमम नौ और उससे बड़ा, तो मैंने देखा दस। तो मुझे पता है कि अगर मैं मिनिमम दो दो डिस्टेंस भी लूं तो तब भी मैं अपने चार गायों को असाइन कर सकता हूं। कर सकता नहीं कर सकता? हाँ। तो मैंने कहा यहां पे काउंट की वैल्यू क्या होगी, एक दो तीन चार, चार होगी ना, चार गायों को असाइन कर सकता हूं। तो जब भी आपकी काउंट की value greater than equal to क्या हो, के हो, तो मतलब मेरा आंसर निकल रहा है। जब मेरा आंसर निकल रहा है, आंसर में क्या स्टोर करा देता हूं, मिड को, और क्या बोलता हूं, स्टार्ट को बोलता हूं किधर को जाइए, अपने को बड़ा कीजिए, मिड प्लस वन। यही करता हूं, यही करता हूं। जब मेरा दो पे आंसर निकल रहा था, ठीक, मैं क्या कह रहा था, अब इस डिस्टेंस को बढ़ाने का टाइम आ गया है, मैंने दो पे कर लिया, अब मैं इसे और बढ़ा के और आगे चेक करूं, तो मैं उसे तीन से चार के बीच में चेक करता था। तो स्टार्ट को कहां ले जाइए, मिड प्लस वन। अभी यहां स्टार्ट वन था, एंड फोर था, तो मैं उसे क्या कर देता हूं, स्टार्ट हो जाता थ्री, एंड हो जाता फोर। तो स्टार्ट को बढ़ा दीजिए। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। क्लियर है नहीं? हाँ जी भैया। अब अब यहां पे आ जाते हैं, यहां पे मुझे क्या लेना पड़ेगा, काउंट, कि कितने गायों को मैंने असाइन करा दिए स्टॉल्स। तो अभी तक मैंने एक ही गाय को असाइन कराया है और उसकी पोजीशन क्या थी, उसकी पोजीशन क्या थी, तो उसकी पोजीशन क्या थी, स्टॉल्स जीरो वाली, यही थी पहली गाय की पोजीशन। हाँ, अभी तक मैंने एक ही गाय को असाइन कराया, उसकी पोजीशन ये थी स्टॉल जीरो वाली। क्लियर? हाँ। अब मैं बाकी गायों को असाइन कराने की कोशिश करूंगा कि i इक्वल टू वन से कहां तक, i less than n आई प्लस प्लस, यही होगा। हाँ जी भैया यही होगा। अब मैं इसमें क्या लिखूंगा, इफ क्या position plus mid less than equal to आ जाए आपके स्टॉल्स आई से, तो इसमें क्या करना है मुझे, सिंपल सा काउंट को एक से बढ़ा दीजिए। अब सेकंड गाय आ चुकी है, ठीक, सॉरी काउंट प्लस प्लस, अगली गाय आ चुकी है और उसकी जो पोजीशन होगी वो ये स्टॉल्स वाली होगी। अभी बहुत बच्चों के ये समझ नहीं आया होगा ये वाला पॉइंट, अभी समझा दूंगा, अभी समझा दूंगा, इसको यहां पे डिबग करके समझा दूंगा। जब ये कंप्लीट हो गया आपका, ठीक, आपका काउंट निकल गया कि आपने कितनों को असाइन कराए हैं, तो जब वो निकल गया तो मैं यहां पे उसको लिख देता हूं कि इफ अगर आपका जो काउंट है गायों का जिनको आपको असाइन करना था वो लेस आ रहा है, किससे, के से। आपको कहा था कि छह गायों को असाइन कराओ, लेकिन आप चार को ही असाइन करा पाए, तो आपको पता है कि आपने जो डिस्टेंस ली है वो बहुत ही बड़ी ली है, उसको कम करने का टाइम है। तो मैं क्या कर दूंगा यहां पे end equal to mid minus one, और एल्स में, एल्स में क्या आएगा बताइए, आंसर में स्टोर करा दीजिए मिड को और स्टार्ट को लीजिए मिड प्लस वन, ये लीजिए। ये सब वाइल लूप के अंदर है, ये सब यहां से लेके यहां तक आपका वाइल लूप है, यहां तक। ये वाला क्या करा मैंने कहा ये वही है जो मैंने यहां पे लिखा था, if count is less than ये count end equal to mid minus one, और एल्स में आपका ये वाला आ जाएगा। ये मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं भैया। ये वाला, ये वाला पार्ट समझ नहीं आया, ये वाला पार्ट नहीं आया समझ। मैंने कहा ये भी बहुत सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। मैंने यहां पे क्या करा है, मैंने काउंट मतलब है कि कितनी गायों को मैं असाइन करा चुका हूं अपने स्टॉल्स, ठीक है। तो अभी तक मैंने एक ही गाय को कराया और ये पोजीशन वो है लास्ट गाय कहां पे आपने रखी थी, लास्ट वाली गाय उसकी पोजीशन क्या थी जिसको आपने असाइन कराया था, ये वो है। तो लास्ट गाय कौन सी थी, काउंट पहली गाय होगी, उसकी पोजीशन क्या है, स्टॉल जीरो है। हाँ, पहली वाली को पोजीशन मिल चुकी है। अब मैं बाकी स्टॉल पे चेक कर रहा हूं, first second third fourth up to end, clear है। हाँ, अब जब मैं यहां पे आया, अगर मैं टू वाले को लेता हूं, मिड टू लेता हूं मैं, मिड इक्वल टू टू, ठीक, यही करा था। हाँ, यहां पे काउंट की वैल्यू क्या थी, वन थी, पोजीशन क्या थी उसकी, यही थी स्टॉल जीरो की, हाँ यही थी, और मिड की वैल्यू क्या थी, टू थी। क्लियर है। हाँ, अब मैंने कंडीशन क्या लिखी है यहां पे, अगर मैं अंदर आऊं, मैं वन से स्टार्ट करूंगा चेक करना, कहां तक, एन तक। मैं वन से चेक स्टार्ट करूंगा क्योंकि इसको तो मिल चुकी है। अब मैं देख रहा हूं कि क्या इस स्टॉल में अपनी गाय को बांध सकता हूं, इस वाले स्टॉल पे, इस स्टॉल पे कब बांधूंगा मैं अपनी गाय को, बताइए क्या कंडीशन होनी चाहिए, क्योंकि मुझे पता है जब वो पोजीशन प्लस कौन मेरा mid less than equal to हो इस स्टॉल की वैल्यू से, तब मैं यहां पे उसको डाल सकता हूं। डाल सकता नहीं डाल सकता? यही तो चेक कर रहा था कि अगली वाली गाय कितने डिस्टेंस पे आएगी मेरी। जब मिड इक्वल टू टू दे रखा आपको, ठीक, पहली वाली गाय की पोजीशन एक है, हाँ, एक का दो तीन, मिनिमम तीन डिस्टेंस पे आनी चाहिए। तो मैंने चेक किया क्या यहां पे आ सकती है, मैंने देखा यहां पे वैल्यू क्या रखी हुई है, टू रखी हुई है, तो यहां पे वो नहीं आ सकता, तो यहां नहीं आ सकता तो मुझे पता ये वाला स्टेटमेंट नहीं चलेगा जो इसके अंदर था वो नहीं चलेगा, तो वो फिर बढ़ के आगे चला गया। उसने कहा क्या वो यहां पे आ सकता है, उसने पूछा, तो मैंने देखा ये इसकी जो वैल्यू है थ्री, ये लेस देन इक्वल टू है फाइव से, जो यहां पे वैल्यू है, तो उसने कहा वो यहां पे आ सकता है। जब उसने कहा वो यहां पे आ सकता है तो मेरा काउंट की वैल्यू एक से इंक्रीज होनी चाहिए, तो वो हो जाएगी टू, और इसकी पोजीशन को नोट कर लूंगा, तो इसकी पोजीशन क्या हो गई पांच। ये देखो मैंने उसको एक से इंक्रीज कर दिया और उसकी पोजीशन को नोट डाउन कर लिया। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। जब मैंने वो कर लिया तो मुझे पता है अब इस इसकी पोजीशन मिल चुकी है, दूसरी गाय को मैं यहां पे असाइन कर चुका हूं, ठीक है। हाँ, अगली वाली गाय कहां पे आनी चाहिए बताइए, पांच प्लस दो सात में, सात या उससे बड़ा नंबर, तो वही ये यहां पे चेक करेगा। अब मैं यहां पे आया तो पांच ये रहा, दो ये रहा, सात क्या लेस देन इक्वल टू होता है स्टॉल आई की वैल्यू से? उसने कहा होता है। जब होता है तो उसने कहा यहां पे असाइन करवा दो, तो अब अगली वाली गाय को असाइन हो जाएगा ये वाला, ठीक, और पोजीशन को भी अपडेट कर दो इससे। ऐसे करके मैं पढ़ रहा हूं, ऐसे करके मैं असाइन कर रहा हूं। आई होप ये आपको समझ आया होगा, ये वाला पार्ट आपको समझ आया होगा, ये असाइन कैसे कर रहा हूं मैं, ये फॉर लूप में। क्लियर है असाइन कैसे कर रहा हूं, आपको असाइन करानी है अपने काउ को उनकी पोजीशन पे। क्लियर है? हाँ जी भैया, भाई भैया थोड़ा सा टफ लगा, लेकिन अब मुझे थोड़ा बहुत क्लियरिटी आ रही है इस code के प्रति। क्या आप लोग इसी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकाल सकते हो? टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकाल सकते हो या नहीं निकाल सकते? मैं आपसे पूछ रहा हूं बस, ये आपके लिए होमवर्क है। ये हमने देखा और हमने इसको ऐसे करके सॉल्व किया। अगर एक बार जो हमारा ओरिजिनल क्वेश्चन था हमारे पास ये था, हमने कहा था कि हमें अपने गाय को असाइन कराना है इस तरीके से कि minimum distance between any two of them is maximum possible. तो किस तरीके से हमने अपनी प्रॉब्लम अप्रोच में गए, पहले वो सोचो, बैठो, और फाइनली हम अपने सॉल्यूशन में पहुंच गए। तो अब चलते हैं इसके code पार्ट पे। तो हम अपनी फर्स्ट प्रॉब्लम को देखते हैं, Aggressive cow. जी हाँ, Aggressive cow प्रॉब्लम को हम सबसे पहले देखते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम वेरिएबल ले लेते हैं स्टार्ट, मुझे पता है उसको मुझे वन से असाइन करना है, एक ले लूंगा एंड, एक ले लूंगा मिड और एक ले लूंगा मैं अपना आंसर। स्टार्ट इक्वल टू वन मतलब कि मैं मान रहा हूं कि मिनिमम वो वन डिस्टेंस पे रहेंगी, तो मैंने स्टार्ट वो ले लिया, एंड को अभी मैं वैल्यू असाइन कराऊंगा। उससे पहले मैंने आपको कहा था मुझे अपना ये जो स्टॉल है इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, सॉर्ट करना पड़ेगा, एक इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना पड़ेगा, sort them in increasing order. अब अगर मुझे इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना है तो मुझे पता है मेरे पास बहुत सारी स्ट्रेटेजीज हैं। मैं क्या लगा सकता हूं, बबल सॉर्ट लगा सकता हूं, सिलेक्शन सॉर्ट लगा सकता हूं, इंसर्शन सॉर्ट लगा सकता हूं, जो मैंने अभी तक सीखे हैं, तो आप उनको यहां पे लगा सकते हैं। लेकिन मैंने कहा जब यहां पे वेक्टर है तो मैं डायरेक्ट इसको सॉर्ट कर सकता हूं। मुझे सिंपल सा ये लिखना है, sort stalls dot begin comma stalls dot end. बस इतने लिखने से मेरा ये पूरा जो एरे है, ये वेक्टर है, ये सॉर्ट हो जाएगा। वेक्टर मतलब भी आपका एरे ही है। हम नेक्स्ट क्लास में वेक्टर के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, तो तब तक आप ये समझ लीजिए कि ऐसे करके मैं इसको सॉर्ट कर सकता हूं शॉर्टकट में। क्लियर? हाँ जी भैया। अब मुझे पता है एंड, उसमें कौन सी वैल्यू जाती है, स्टॉल्स की, जो लास्ट इंडेक्स पे एलिमेंट होता है माइनस जो जीरो इंडेक्स में एलिमेंट होता है, इन दोनों का जो सब्ट्रैक्शन होता है वो एंड के अंदर चला जाता है। अभी मैंने एंड डिफाइन नहीं किया तो उसको भी कर लेते हैं, n equal to stalls dot size, इस तरीके से मैंने लिख दिया, क्योंकि मैक्सिमम वो कितना जा सकता है, कितनी डिस्टेंस पे दो काउ हो सकती हैं। ये हो सकता है कि पहली काउ जीरो इंडेक्स पे हो और लास्ट वाली एन माइनस वन इंडेक्स पे हो, तो जो उनका सब्ट्रैक्ट कर, सब्ट्रैक्शन करके रिजल्ट आएगा वही मेरे एंड पे जाएगा। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। अब मुझे यहां पे अपने वाइल लूप को सिंपली चलाना है कि while start less than equal to end. अब सबसे पहले यहां पे क्या करना पड़ता है, मिड वाली वैल्यू हम निकाल रहे होते हैं, start plus end minus start divided by two. हमने कर लिया, हाँ जी भैया कर लिया। अब इसके बाद क्या करना पड़ता है, अब मुझे यहां पे काउंट वेरिएबल बनाना पड़ेगा और एक पोजीशन बनानी पड़ेगी कि मैंने अभी तक कितनी काउ को उनकी लोकेशन दे दी है या उनको स्टॉल में भेज दिया है। तो काउंट करके मैं वन लिख देता हूं। अभी फर्स्ट काउ को हमने लोकेशन दी है, पोजीशन दी है, और उसकी जो पोजीशन है वो कौन से है, स्टॉल्स जीरो पे। ये मैंने डिफाइन कर दिया। ये दिखा रहा आपके कि आपके कितनी काउ को पोजीशन दे दी है एक्चुअल में। तो मैंने फर्स्ट काउ को दे दी है और उसकी जो पोजीशन है वो है ये यहां पे। क्लियर? हाँ। अब मुझे यहां पे सिंपली लूप चलाना है। कहां से, i इक्वल टू वन से, integer i equal to one से, i less than n i plus plus. Clear? हाँ जी भैया क्लियर, क्योंकि मैं फर्स्ट वाले स्टॉल को देख चुका हूं, अब बाकी जितने बच्चे स्टॉल है उनको मुझे देखना है। अब यहां पे एक सिंपली एक कंडीशन आ जाएगी। क्या कंडीशन आ जाएगी कि भाई अगर जो पोजीशन मैंने ली है प्लस उसमें अगर मैं मिड को ऐड करूं, अगर वो लेस देन इक्वल टू है मेरे स्टॉल्स की वैल्यू से, तो मतलब इस वाली पोजीशन पे कौन आएगा, मेरी नई काउ आएगी। तो काउंट प्लस प्लस और पोजीशन में दे दूंगा स्टॉल्स आई को, इस तरीके से। यहां तक क्लियर है? हाँ जी भैया यहां तक क्लियर है, क्योंकि मैंने बोला था कि अगर मिड की वैल्यू मान लो टू है, ठीक, कि दो दो के मिनिमम डिस्टेंस पे रहना चाहिए, और पोजीशन मान लो इनिशियली वन थी तो वन प्लस टू थ्री, जैसे ही उसे थ्री या थ्री से बड़ा वाला स्टॉल दिखेगा वहां पे वो अपनी दूसरी काउ को रख देगा। तो इसलिए जैसे ये लेस देन इक्वल टू हो जाता है इसके, तो मैं अगली काउ को वो पोजीशन दे दूंगा और उसकी पोजीशन नोट डाउन करवा दूंगा।
क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। अब मैं बाहर आ गया। अब जब मैं एक बार बाहर आ गया उसके बाद मुझे क्या करना पड़ता है, अगर मेरा जो काउंट है अगर वो लेस देन हुआ, किससे, किससे लेस देन हुआ, जो के है नंबर ऑफ काउस जिनको मुझे असाइन कराना था, तो इसका मतलब क्या हुआ बताइए। अगर काउंट लेस देन के है तो मतलब एंड की वैल्यू को कर दो मिड माइनस वन। हाँ जी भैया, नहीं तो आंसर में स्टोर करा दो सम को, सॉरी मिड को, और मेरे स्टार्ट को ले जाओ मिड प्लस वन पे। ये हमने अभी अपने code में एक्सप्लेन किया था अच्छे से। और ऐसे करके मेरा वाइल लूप खत्म, और जैसे ही मैं वाइल लूप से बाहर आया मुझे अपने आंसर को रिटर्न कर देना है बस। तो वाइल लूप यहां पे आके खत्म हो चुका है। ये वाला किसका है, ओके, एक एक्स्ट्रा ब्रेसेस आ रखा था। तो अगर मैं इसको कंपाइलर रन करूं और देखते हैं हमारा रिजल्ट क्या आता है। Okay, int start equal to one, mid answer, compiler compilation error आ रहा है, integer n source up parameter. Okay, n पहले ही मुझे दे रखा है तो इसको हटा, हटा सकते हैं, एन मुझे ऑलरेडी गिवन है, इस तरीके से हटा दिया इसे, और सही आ रहा है, सबमिट करता हूं। जी हाँ, तो हमारा code सक्सेसफुली रन हो चुका है। जिन बच्चों को ये वाली लाइन अगर समझ नहीं आई तो हमने वीडियो में इसको बहुत ही डिटेल में आपको समझाया है। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो मैंने यहां पे क्या करा था कि भाई अगर मेरा काउंट की नंबर ऑफ काउस अगर असाइन नहीं हो पा रही है, कम आ रही है जितनी काउ को मुझे असाइन करना था, तो मुझे जो उनके बीच का मिनिमम डिस्टेंस है वो क्या करना पड़ेगा, डिक्रीज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, डिक्रीज करना पड़ेगा। इसलिए n equal to mid minus one हुआ है कि मुझे किस साइड में जाना पड़ेगा बताइए, लेफ्ट साइड में जाना पड़ेगा। क्लियर? और अगर count greater than equal to k होता है एल्स वाला, तो भैया उस आंसर को स्टोर करा लो और उनके बीच की जो मिनिमम डिस्टेंस है वो और ज्यादा इंक्रीज करने की कोशिश करो। क्लियर है या नहीं है? हाँ जी भैया अब क्लियर है ये वाला स्टेटमेंट मुझे कि अगर काउंट की वैल्यू लेस देन के है तो मुझे पता है कि मुझे क्या करना पड़ेगा, जो उनके बीच की मिनिमम डिस्टेंस है उसको डिक्रीज करो, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा काउ उसके अंदर आ पाए, क्योंकि वो के तक पहुंच ही नहीं पा रहा था। इसलिए मैंने n equal to mid minus one लिखा है, लेफ्ट में जाना पड़ेगा। I hope आपको ये code अच्छे से समझ आया होगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रॉब्लम की ओर। अब हमने अपने code को इंप्लीमेंट कर दिया है। अब हम आते हैं अपनी सेकंड प्रॉब्लम की ओर, Koko Eating Banana. कोको को बनाना खाने, केला खाना उसे। क्लियर? हाँ। अब उसकी कंडीशन क्या है, कैसे वो खाएगा, वो अभी हम देखते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बहुत ही सिंपल है, आपको इसमें ज्यादा सोचना ही नहीं है। रिलैक्स रहे, पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं, सुन लेते हैं। तो भाई इस तरीके से मेरे को एक एरे दे रखा है, एक पाइल्स दे रखी है, उसमें दे रखा है कि पहले पाइल्स में तीन बनाना है, अगले में छह बनाना है, अगले में ग्यारह बनाना है, अगले में सात बनाना है।
टोटल टाइम उसके पास है आठ घंटे इन बनाना को खाने का। टोटल टाइम आठ घंटे के अंदर उसे इन सबको खाना है। मुझे यह निकालना है कि हर घंटे में उसे कितने बनाना खाने पड़ेंगे मिनिमम कि वो सारे बनाना खत्म कर दे। क्वेश्चन क्लियर? देखो कोको है थोड़ा आलसी, वो आराम से खाना चाहता है, आराम से जितना कम हो सके उतना खाना चाहता है, लेकिन उसके अंदर थोड़ा लालची भी है, वो चाहता है कि आप सारा बनाना वो खत्म भी कर दे, और उसके पास टाइम है आठ घंटे, तो मिनिमम कितने केले वो हर एक घंटे में खाएगा कि वो विद इन एट आवर ये सारे बनाना को खत्म कर दे। मिनिमम वैल्यू निकालनी है मुझे। अब क्लियर है? हाँ। अब मान लीजिए एक एग्जांपल से इसको समझने की कोशिश कर, करते हैं। मान लो जो कोको है, ठीक है, उसने डिसाइड किया वो तीन बनाना खाएगा एक घंटे में, तीन बनाना एक घंटे में खाएगा। क्लियर है? इसमें एक ही कंडीशन उन्होंने दे दी है, अगर वो तीन बनाना एक घंटे में खाने की कोशिश करता है तो इनमें से वो किसी को भी पहले चूज कर सकता है, किसी को भी रैंडम, ऐसा कुछ नहीं है कि यहीं से स्टार्ट करना खाना, कहीं से भी कर सकता है। हाँ जी हाँ, मान लो उसने ये वाला चूज करा, ठीक है, तो छह केले खाने में उसे कितने टाइम लगेगा? अगर तीन बनाना वो एक घंटे में खा रहा है तो छह बनाना खाने में कितना टाइम लगेगा? दो घंटे लगेंगे, सिंपल मैथ है। हाँ जी, ग्यारह केले खाने में कितना टाइम लगेगा? ग्यारह केले खाने में आप बोलोगे भैया थ्री थ्री जा nine point three point six seven hour. नहीं नहीं, ऐसा आंसर नहीं चाहिए, ऐसा आंसर नहीं चाहिए। उसने बोला कि इसको खाने में उसको लगेगा, अगर आपकी वैल्यू ऐसी आ रही है तो इसको मैं चार घंटे मानूंगा। अगर थ्री पॉइंट समथिंग करके लिख रहे हो तो इसको क्या मानना है? चार घंटे मानना है। क्लियर है कि मुझे पता है इसको खाने में कितना टाइम लगेगा, थ्री थ्री जा नाइन पॉइंट सिक्स सेवन आएगा, तो थ्री पॉइंट सिक्स सेवन को चार घंटे लीजिए, उससे ऊपर नहीं करना। क्लियर है? हाँ। उसने ऐसा क्यों बोला? देखो मुझे पता है तीन घंटे में वो नौ केले खा लेगा, इसी के नौ बनाना खा लेगा, उसके बाद कितने केले बचे होंगे? दो बनाना बचे होंगे। अब उस एक घंटे में वो इन्हीं दो बनाना को खत्म करेगा, वो दूसरे वाले पाइल में नहीं जंप करेगा। जब तक वो अपनी वाली पाइल के सारे बनाना खत्म ना कर दे तब तक वो नेक्स्ट किसी भी पाइल पे नहीं जाएगा। क्लियर है? हाँ। तो इसको खत्म करने में उसे लगेगा एक घंटा, इसलिए उसे पता दो ही खाने, ठीक है, तो वो बोलेगा चलो आराम से खाता हूं। क्लियर? हाँ भैया। तो 3.67 को मतलब मैं क्या लिखूंगा? फोर आवर। आई होप ये क्लियर होगा। ये इसमें कॉमन था। हाँ जी भैया, ये तो क्लियर हो चुका है। अब मुझे बताना है उसकी मिनिमम स्पीड कि कितने केले वो हर एक घंटे में खाए कि विद इन दिस टाइम वो सारे केले खाते। अब कैसे आप गेस करोगे अगर आप जनरल लाइफ में सोचते हो? आप यही सोचोगे भैया अभी तक क्वेश्चन करते हुए आ रहे थे, Binary Search मत, मत सोचो अभी, अभी मत सोचो। अगर मैं आपको बोलूं एक से शुरू करते हैं, अगर एक केला वो एक हर एक घंटे में खाता है तो क्या विद इन एट आवर वो सारे सबको खा पाएगा? मैं आपसे पूछ रहा हूं। तो कर लेते हैं। मैंने सेलेक्ट किया उसकी स्पीड, स्पीड है उसकी ये।
वन, ठीक है, one banana per hour, one banana per hour. मैं इस पे चेक कर रहा हूं, यही यही मुझे आंसर में निकालना है कि उसकी मिनिमम स्पीड कितनी होनी चाहिए कि विद इन दिस टाइम वो सारे केले खा दे। तो अगर उसकी स्पीड ये रही, अब वो मान लो यहां से सिलेक्ट करे, यहां से करे, यहां से करे, यहां से करे, कहीं से भी सिलेक्ट कर सकता है, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। मैं यहां से करना स्टार्ट कर रहा हूं। तीन केले खाने में कितना टाइम लगेगा उसे? तीन घंटे। छह केले खाने में सिक्स आवर, ग्यारह केले खाने में ग्यारह आवर और सात केले खाने में सेवन आवर, यही लगेगा। ये कितना आएगा? छह तीन नौ बीस सत्ताईस, सत्ताईस घंटे लग रहे हैं अगर वो एक की स्पीड से केला खाना शुरू करता है, लेकिन उसे विद इन एट आवर खाना है। तो क्या एक की स्पीड से वो खत्म कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो उसे क्या करना पड़ेगा? अपनी स्पीड को बढ़ाना पड़ेगा। जी हाँ, वो बोलेगा अपनी स्पीड को थोड़ा बढ़ाइए। तो उसको पता चल गया कि उसको अब एक की स्पीड से ना खाते हुए किस, किस स्पीड से खाना पड़ेगा? दो की स्पीड से, टू बनाना पर आवर। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। अब वो अगर दो बनाना हर एक घंटे में खाता है तो इसको खाने में कितना टाइम लगेगा? तीन बनाने को दो घंटे लगेंगे, दो घंटे लगेंगे नहीं लगेंगे? अगर मैं थ्री डिवाइडेड बाय टू करता हूं तो वन पॉइंट फाइव आएगा, मतलब इसको मुझे टू आवर मानना है। ये उसने बोला हुआ है क्वेश्चन में। क्लियर है? हाँ। चलो सिक्स को खाने में कितना टाइम लगेगा? थ्री टू जा ओ टू थ्री जा सिक्स, तीन घंटे। इसको खाने में छह घंटे, है ना, टू फाइव जा टेन, फाइव पॉइंट फाइव मतलब छह घंटे। इसको खाने में टू थ्री जा सिक्स और फोर, थ्री पॉइंट समथिंग आता, ये आता। तो आप कैसे भी ऑर्डर में सेलेक्ट कर लो, है ना, मैंने बोला कि मैं एक तरफ से सेलेक्ट कर रहा हूं, आप कैसे भी ऑर्डर में सेलेक्ट कर लो तभी आपका यही आंसर आएगा। इसलिए ऑर्डर इसमें मैटर नहीं करता, इसलिए मैं एक तरफ से खाना स्टार्ट कर रहा हूं। तो तीन तो पांच, छह ग्यारह, चार पंद्रह, उसको लग रहे पंद्रह घंटे। आठ घंटे में खाना था, आठ घंटे में खाना था। तो अब उसे क्या करना पड़ेगा? अपने खाने की स्पीड फिर से बढ़ानी पड़ेगी। उसे पता चल गया दो की स्पीड से तो नहीं खा सकता, तो उसने बोला चलो कोको भाई तीन की स्पीड में चेक करो, तीन की स्पीड है, तो मैं तीन की स्पीड में खाना शुरू करा। तो तीन केले खाने में कितना टाइम लगेगा? वन आवर। हाँ। छह केले खाने में कितना टाइम लगेगा? टू आवर। हाँ। ग्यारह केले खाने में कितना टाइम लगेगा? थ्री थ्री या नाइन फोर। हाँ। सात केले खाने में कितना टाइम लगेगा? थ्री टू या सिक्स थ्री। तो चार तीन सात आठ नौ और एक दस, दस घंटे उसे लग रहे हैं अगर वो तीन की स्पीड से खाता है। लग रहे उसे दस घंटे। हाँ, पर कितने टाइम में खाना था? आठ घंटे में खाना था। तो तीन की स्पीड से वो नहीं खा सकता, नहीं खा सकता। तो उसे अपनी स्पीड को क्या करना पड़ेगा? बढ़ाना पड़ेगा। तो उसने बोला अब इसको करता हूं मैं चार घंटे, चार बनाना एक घंटे में खाने की कोशिश करता हूं। अब अगर इस पर आए तीन बनाना को खाने में कितना टाइम लगेगा? एक घंटा लगेगा अगर चार की स्पीड से खाता है, क्योंकि जीरो पॉइंट समथिंग आएगा मतलब वन। क्लियर? इसको खाने में कितना टाइम लगेगा? इसको दो घंटे लगेंगे, वन पॉइंट फाइव आएगा तो मतलब टू। इलेवन को खाने में कितना टाइम लगेगा? फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री। क्लियर? इसको खाने में कितना टाइम लगेगा? सात को दो घंटे। तो तीन तो पांच, छह सात और एक आठ, आठ घंटे में उसने फाइनली सारे केले खत्म कर देगा, जब उसकी स्पीड क्या होगी, चार की होगी। और यही मेरा आंसर है, क्योंकि उसने मिनिमम स्पीड मुझसे पूछी थी कि मिनिमम कितने बनाना उसे हर एक घंटे में खाना पड़े कि वो सारे केले खत्म कर दे। तो अगर वो हर एक घंटे में चार बनाना खाता है तो भैया मुझे मेरा आंसर मिल जाएगा। क्लियर है या नहीं है? उसने क्वेश्चन में पूछा था कि कोको बहुत आलसी है, क्यों मिनिमम हर घंटे कितने केले खाए कि वो सारे केले खत्म कर दे विद इन दिस टाइम. तो अगर वो चार केले हर एक घंटे में खाता है तो भैया मुझे मेरा आंसर मिल जाएगा। और एक से मुझे मेरा आंसर नहीं मिल रहा था, दो से मुझे नहीं मिल रहा था, तीन से मुझे नहीं मिल रहा था, मुझे मेरा आंसर चार से मिला। क्या मुझे मेरा आंसर पांच से भी मिल सकता है? मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या पांच, अगर वो पांच केले खाता है हर एक घंटे में तो क्या मुझे मेरा आंसर मिल सकता है? मैं आपसे पूछ रहा हूं, पांच बनाना, अगर मैं आपसे पूछूं अगर वो पांच बनाना कोशिश करता है तो मैंने बोला अगर वो पांच खाता है तो इसको कितना टाइम लगेगा तीन बनाना खाने में? एक घंटा कि जीरो पॉइंट समथिंग आएगा। इसको खाने में दो घंटे लगेंगे, हाँ इसको खाने में फाइव टू टेन, तीन घंटे लगेंगे, और इसको खाने में भी दो घंटे लगेंगे। तो तीन दो पांच, छह सात और एक आठ, तब भी उसे आठ ही घंटे लग रहे हैं अगर उसकी स्पीड पांच हो। लेकिन उसने मिनिमम वाला मुझसे मांगा था, कौन मांगा था? मिनिमम वाला। तो चार वाला मिनिमम था, इसलिए चार आंसर है। तो जब भी आप यहां पे एक फॉर लूप आप चला सकते हैं, एक फॉर लूप चलाते चला सकते हैं, सिंपल सा, ठीक। कहां से? I इक्वल टू वन से आई इंट मैक्स तक चला दो, ठीक। और जब आपको पहली बार आपका आंसर मिल जाएगा, पहली बार वन पे मुझे पता आंसर नहीं मिला, टू पे नहीं मिला, थ्री पे नहीं मिला, ये आई है इसकी स्पीड दिखा रहा है। क्या दिखा रहा है स्पीड? कि इतने बनाना वो एक घंटे में खा रहा है। वन पे नहीं निकला आंसर, टू पे नहीं निकला, थ्री पे निकला, जैसे फोर पे निकला आपका आंसर मिल गया, लूप ब्रेक करके बाहर निकल जाना और आपका आंसर मिल जाएगा। ये हो गया मेरा ब्रूट फोर्स। क्या हो गया? Brute force method. जब मैं एक एक करके चेक कर रहा हूं, क्लियर है? ये लॉजिक आप क्रिएट कर सकते हैं। हाँ सिंपल होगा, टाइम निकालना यहाँ पे सिंपल था। हाँ जी भैया, अब इसको ऑप्टिमाइज कैसे कर सकते हैं? ये तो हमारा क्या हो गया, ब्रूट फोर्स हो गया कि मैं एक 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 करके क्या कर रहा हूं, सिंपल सा चेक कर रहा हूं। इसका ऑप्टिमाइज अप्रोच क्या हो सकता है बताइए, अगर मैं आपसे पूछूं ऑप्टिमाइज अप्रोच क्या हो सकती है इसकी। मैंने अभी देखा, मैं आपसे पूछूं इसी सेम प्रॉब्लम पे अगर वही कोको सिक्स बनाना, सॉरी एट बनाना एक घंटे में खाता है तो उसे कितना टाइम लगेगा? तो मुझे पता तीन को खाने में भी एक घंटा लगेगा, छह बनाना खाने में भी एक घंटा लगेगा, ग्यारह वालों को खाने में दो घंटे लगेंगे और सात वाले को खाने में एक घंटा लगेगा। तो दो तीन चार पांच, पांच घंटे में वो उसको खा लेगा। तो क्या मेरा आंसर एट होना चाहिए? मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या मेरा आंसर एट होना चाहिए? आंसर एट हो सकता है, लेकिन मैं ये भी चेक करूंगा क्या एट से कम स्पीड में भी मैं इसको खा पा रहा हूं विद इन एट आवर। तो तब मैं किस पे चेक करता हूं? सेवन पे जाता चेक करने, छोटी वैल्यू पे जाता ना। हाँ जी भैया। फिर मैं किस पे जाता? मुझे पता आठ से मैं खा पा रहा हूं विद इन पांच आवर, विद इन पांच आवर, लेकिन उसे आराम से खाना है, उसे मिनिमम आंसर चाहिए विद इन आठ घंटे, आठ घंटे के अंदर उसे आंसर चाहिए। तो मैं इसे क्या बोलूंगा कि भाई तू इधर को चेक कर ले अपनी से छोटी वैल्यू पे। क्लियर है? हाँ। तो अगर मैं सेवन पे चेक करता, सेम कहानी, समझने की कोशिश करो फीलिंग को। अगर सात बनाना वो हर एक घंटे में खाता, तो इसको खाने में कितना टाइम लगता? एक घंटा, एक घंटा। इलेवन को खाने में भी दो घंटे और सेवन को खाने में एक घंटा, तो इसमें भी उसे पांच घंटे ही लग रहे थे। अब मैं इसको बोलूं अपनी स्पीड और कम कर, क्योंकि मुझे आठ घंटे में खाना है, मुझे पांच घंटे में नहीं खाना, आठ घंटे में खाना है ना, आराम से खाना उसे। मुझे पता सात, सात से भी मेरा आंसर निकल रहा है, सात से भी मेरा आंसर निकल रहा है। उसने कहा था कि विद इन एट आवर खाना है, तो मुझे पता अगर सात बनाना हो एक घंटे में खाता है, तो उसने कहा ना मिनिमम वाला वैल्यू चाहिए मुझे आंसर में, मिनिमम। तो मैंने बोला अच्छा सात से तो मेरा आंसर निकल रहा है, सात शायद मेरा आंसर हो सकता है, क्या इससे छोटी वैल्यू भी मेरा आंसर हो सकती है? क्योंकि उसने क्या बोला मिनिमम स्पीड, समझ रहे हो? हाँ। तो मैं इसको फिर छह पे चेक कर सकता हूं। अगर मैं इसको छह पे चेक करता तो मुझे मेरा कुछ आंसर मिलता। अगर मैं छह पे चेक करूं, अगर छह की स्पीड में खाता तो मुझे पता तीन को खाने में एक घंटा, छह को खाने में एक घंटा, इलेवन को खाने में दो घंटे और सेवन को खाने में भी दो घंटे, तब उसे छह घंटे लगते। ये भी विद इन इसी की रेंज में आ रहा है कि विद इन एट आवर वो अगर छह की स्पीड से खाए तो वो इसको खा सकता है, बनाना को खा सकता है, नहीं खा सकता? हाँ जी भैया खा सकता है। तो क्या ये वैसे ही प्रॉब्लम हो गई जो हमने तक प्रीवियस तक देखी थी, कि जो मैंने यहां पे आपको दिखाया था कि एक लाइन है, यहां से आंसर नहीं निकल रहा, नहीं निकल रहा, नहीं निकल रहा, नहीं निकल रहा, फाइनली मिनिमम वैल्यू के लिए मेरा आंसर निकल गया। और इधर को भी मेरे आंसर निकल रहे हैं, लेकिन मुझे अपनी वैल्यू को छोटा करना है, तो मैं किधर को कूद रहा था? लेफ्ट को। और इधर मैं किधर को कूद रहा था कि भाई राइट साइड में चेक करो कि मेरी स्पीड एक थी, एक से आंसर नहीं निकल रहा है। उसने कहा राइट साइड में जाओ चेक करो कोई बड़ी वैल्यू पे, यहां पे आंसर निकल रहा था, आंसर निकल रहा था। तो उसने कहा लेकिन मिनिमम वैल्यू चाहिए, यहां पे मुझे आंसर मिल रहा है। उसने कहा लेकिन मुझे मिनिमम वैल्यू चाहिए कि मुझे मुझे पता आठ बनाना को एक घंटे में खाता है, मुझे मेरा आंसर मिल रहा है, लेकिन उसने कहा मिनिमम कितनी स्पीड से खाए। तो मैंने कहा यार थोड़ा और छोटी वैल्यू पे चेक कर लेता हूं, आठ की जगह पांच पे चेक कर लेता हूं, क्या पता पांच से आंसर मिल जाए। अगर पांच से मिल गया तो मेरा पांच ही आंसर हो जाए। मान लो पांच से मिल गया तो मैं बोलूंगा और कम अपनी स्पीड कर। तो मैं इसमें सिंपल क्या कर रहा हूं, आपको दिख रहा है वही कॉम्बिनेशन Binary Search का, लेफ्ट राइट राइट लेफ्ट, कि मेरा आंसर नहीं निकल रहा, नहीं निकल रहा, नहीं निकल रहा, फिर मेरा आंसर अचानक निकलना शुरू हो जाता है। तो यहां से मेरा आंसर निकल रहा है, निकल रहा है, निकल रहा है, निकल रहा है, सबसे निकल रहा है, लेकिन इसमें से उसे सबसे मिनिमम वाला चाहिए था, ये वाला। तो जब भी अगर मैं इन पे कूदता हूं तो इस आंसर को स्टोर करा देता हूं और बोलता हूं लेफ्ट में कूदो, लेफ्ट में कूदो। आई होप ये क्लियर होगा, कोको की प्रॉब्लम क्लियर हो गई होगी सबको। ये चमका नहीं चमका? हाँ जी भैया ये मुझे चमका है। तो एक बार इसको फॉर्म में <clears throat> एक बार इसको इंप्लीमेंट करके हम देख लेते हैं यहीं पे। अब देखो, अब देखो ये मेरा स्टार्टिंग पॉइंट हो गया, ये मेरा एंड हो गया। स्टार्ट मैं वन से बोल रहा हूं और एंड, एंड कहां पे रखूं बताइए, एंड, एंड कहां पे रखूं? उसे कुछ बनाना खाने, बनाना खाने है ना, कि एक घंटे में मैक्सिमम कितने बनाना खा सकता है, ठीक। तो उसे कुछ आंसर लेना था, ये तो दिखा रहा है कि एक बनाना पर आवर, दो बनाना पर आवर, तीन बनाना पर आवर, तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू कहां तक जा सकती है बताइए, कहां तक जा सकती है भैया? इंटरमैक्स तक जा सकती है। क्या इंटरमैक्स तक लेना फायदेमंद है? वो कह रहा है कि एक बनाना आप एक घंटे में खा रहे हो, फिर मैं दो बनाना एक घंटे में खा रहा हूं, तीन बनाना एक घंटे में खा रहा हूं, चार बनाना एक घंटे में खा रहा हूं, ऐसे करते करते कुछ एंड पॉइंट होगा। हाँ, तो मैक्सिमम कितने बनाना खा सकता हूं एक घंटे में, जो यहां की मैक्सिमम वैल्यू होगी इस तरह की, उतने बनाना खा पाएगा एक घंटे में, है ना। हाँ, तो यहां पे एंड पॉइंट होगा यहां की मैक्सिमम वैल्यू। क्लियर है? हाँ, ये स्टार्ट क्या था कि एक बनाना वो एक घंटे में खा रहा है, दो बनाना वो एक घंटे में खा रहा है, तीन बनाना वो एक घंटे में खा रहा है, तो ये वैल्यू कहां तक जाएगी? जो मैक्सिमम होगा कि मैक्सिमम कितने बनाना वो एक घंटे में खा सकता है, जो यहां की हाईएस्ट वैल्यू होगी इस तरह की, उतने ही वो एक घंटे में खा सकता है मैक्सिमम, उससे ज्यादा तो नहीं खा सकता। अगर आप यहाँ पे बारह तेरह भी ले लो तो कुछ फायदा नहीं है उसका, कुछ क्या नहीं है, फायदा नहीं है, ठीक। तो इसका आंसर इलेवन है एंड का, ठीक। अब स्टार्टिंग पॉइंट क्या होना चाहिए वो भी मेन है। अब स्टार्ट भी अगर मैं वन से स्टार्ट करूं तो मेरे लिए फायदेमंद नहीं है। क्यों नहीं है फायदेमंद? मैं बोलूं ये ग्यारह सात अठारह छह चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, उससे सत्ताईस ऑन एन एवरेज उससे सत्ताईस क्या खाने, बनाना खाने, कितने घंटे में खाने? एट आवर में, आठ घंटे में सत्ताईस बनाना खाने। क्लियर है? हाँ, तो उसकी मिनिमम स्पीड कितनी होनी चाहिए? डेफिनेटली उसकी कम से कम स्पीड अगर मैं इसको डिवाइड करूं थ्री तो होनी होनी चाहिए, तीन तो होनी होनी चाहिए, होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए? क्या मुझे एक दो पे चेक करने की जरूरत है? एक दो पे मुझे पता वो कभी पहुंच ही नहीं पाएंगे वहां तक, तो मिनिमम स्पीड कितनी होनी चाहिए? तीन तो होनी होनी चाहिए ना, तभी वो खत्म कर पाएगा विद इन एट आवर। क्लियर है? हाँ, तो इसकी स्टार्टिंग पोजीशन होगी तीन, या फिर आप थ्री पॉइंट फोर से भी स्टार्ट कर सकते हो, आपकी मर्जी, पर स्टार्ट ये इसका स्टार्टिंग हुआ, क्योंकि मुझे पता है एक दो उन पे चेक करके फायदा ही नहीं है। मुझे पता है टोटल सत्ताईस बनाने हैं, टोटल सत्ताईस बनाना है, उसे विद इन एट आवर खाना है, विद इन एट आवर, तो मिनिमम स्पीड कितनी होनी चाहिए उसकी? अगर मैं स्टार्टिंग से चेक करता रहूं तो मुझे कुछ फायदा नहीं मिलेगा। मुझे पता है कि उससे कम से कम तीन बनाना तो खाने पड़ेंगे, सत्ताईस डिवाइडेड बाय आठ, तीन बनाने तो एक घंटे में खाने खाने पड़ेंगे मिनिमम, उससे ज्यादा भी खाने पड़ सकते हैं, पर ऑन एन एवरेज इतनी तो स्पीड उसकी होनी होनी चाहिए।
ये क्लियर है? फाइन, क्लियर है? हाँ जी भैया, ये मुझे क्लियर है। तो मैंने कहा ये उसके स्टार्ट और एंड हो गए। आप वन वगैरह से भी स्टार्ट कर सकते हो, तो कोई परेशानी नहीं है, बस ये हम सिर्फ ऑप्टिमाइज कर रहे हैं अपने code को, ऑप्टिमाइजेशन के लिए। क्लियर है? हाँ। तीन और ग्यारह का बीच क्या होता है? सात। अगर वो सात केले हर एक घंटे में खाता है तो क्या आंसर आएगा आपका, बताइए। स्टार्ट तीन हो गया, एंड ग्यारह हो गया, ये तीन केले खा रहा हूं, और सॉरी सात केले खा रहा है एक घंटे में, मिड आपका सात है। हाँ जी, तो इसको खाने में कितना टाइम लगेगा? एक घंटा लगेगा। अगर सात बनाना एक घंटे में खा रहा है, छह को खाने में भी एक घंटा, ग्यारह को खाने में दो घंटे, सात को खाने में एक घंटा, तो एक दो तीन चार पांच, उसे टोटल पांच घंटे लग रहे हैं। पांच घंटे के अंदर वो सारे केले खा जाएगा अगर वो सात की स्पीड से खा रहा है। जब वो सात की स्पीड से खा रहा है, क्या कर रहा है? सात की स्पीड से केले खा रहा है, ठीक, वो विद इन पांच घंटे में उसको खत्म कर देगा। टोटल टाइम कितना चाहिए था? आठ घंटे तक। मुझे पता है ये वाला टाइम उससे तो छोटा ही है, है ना, तो मतलब इससे मेरा आंसर पॉसिबल है, मेरा आंसर पॉसिबल है। लेकिन मैं क्या चाहूंगा, मेरी ये वैल्यू कम रहे, तो ये किधर को आएगा? लेफ्ट में आएगा। अगर आप सात बनाना हर एक घंटे में खा दे रहे हो तो आप यही आप विद इन पांच घंटे में खत्म कर दे रहे हो सारे, अगर सात की स्पीड से खाना स्टार्ट कर रहे हो, ठीक। मुझे पता है पांच घंटे में मेरा आंसर निकल गया, पर उसने बोला मिनिमम वैल्यू, कौन सी वैल्यू? मिनिमम। तो मुझे पता जब मेरा सात में आंसर आ रहा है तो अब मैं मिनिमम के लिए जाता हूं, सेंस बन रहा है? हाँ जी, क्योंकि अगर मैं सात की स्पीड से खा रहा हूं विद इन पांच आवर मैं खत्म कर दे रहा हूं। अगर मैं उससे कम स्पीड रखूं, ठीक है, तो हो सका ये पांच एट के करीब जाए, एट आवर के, इसलिए मैं कहां खा रहा हूं? लेफ्ट में, जो मैंने आपको पहले भी लॉजिक बताया सेम मैं यहां पे। अब मैं लेफ्ट में आ गया, जब मैं लेफ्ट में आ गया तो ये हो जाएगा मेरा कितना, सिक्स हो जाएगा, end equal to mid minus one होता है। हाँ, अब थ्री या सिक्स का मिडिल क्या होता है? छह तीन नौ चार। अगर वो अब चार की स्पीड से खाना शुरू करे, किसकी स्पीड से? चार की स्पीड से, तो उसे, उसे कितना टाइम लगेगा? एक घंटा। छह को खाने में दो घंटे, ग्यारह को खाने में तीन घंटे और सात को खाने में दो घंटे। तीन दो पांच, छह सात और एक आठ, विद इन एट आवर उसने ये भी खत्म कर दिया। जब वो आठ घंटे में खत्म कर दे रहा है, कितनी की स्पीड से? चार की स्पीड से, तो मतलब मुझे मेरा नया आंसर मिल गया है, क्योंकि मिनिमम उसे आंसर चाहिए, मिनिमम स्पीड वाला, तो मतलब इससे भी मेरा आंसर मिल रहा है। जब मुझे इससे भी आंसर मिल रहा है तो मैं ये चाहूंगा ना कि मैं अपनी स्पीड को और कम करूं, क्योंकि उसने मिनिमम स्पीड मांगी है। हाँ, तो मैं बोलूंगा भाई इधर को आ जा। जब इधर को आता हूं तो क्या करता हूं, end equal to mid minus one, start भी थ्री एंड भी थ्री, तो मिड भी थ्री होगा। तो इस पे चेक कर लेते हैं मिड पे, तो तीन केले खाने में कितना टाइम लगेगा? एक घंटा। छह केले खाने में दो घंटे, ग्यारह केले खाने में चार घंटे, सात केले खाने में तीन घंटे, चार तीन सात, आठ नौ और एक दस, दस घंटे लग रहे हैं उससे। अगर वो तीन की स्पीड से खाना शुरू करता है तो उसे क्या पता चलेगा कि उसको अपनी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि दस घंटे में खा रहा हूं, खाना कितने में? आठ घंटे में। तो उसने बोला भाई अपनी अपनी स्पीड को बढ़ाओ। जब अपनी स्पीड बढ़ाने को बोलेगा तो start equal to mid plus one, तो वो बन जाएगा चार। तो जैसे ही आपका स्टार्ट ग्रेटर हुआ किससे? एंड से, आपका लूप ब्रेक और आपको आंसर मिल गया जो था फोर। तो हमने एक एक करके इस क्वेश्चन को डिबग किया, इस प्रॉब्लम को डिबग किया। अब हमने इनफ इतनी प्रॉब्लम कर ली है कि हम इसका लॉजिक खुद से क्रिएट कर सकते हैं। हमने एक पैटर्न भी एनालाइज किया। क्या एनालाइज किया कि भाई अगर कभी भी जो मैंने आपको लाइन बताई थी कि मुझे मेरा आंसर नहीं मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, फिर मुझे मेरा आंसर मिलना शुरू हुआ है, तो भाई आपको हमेशा ये याद रखना है कि ऐसे प्रॉब्लम से आपका Binary Search लगता है, क्योंकि वो आधे स्टेटमेंट को ऐसे ही हटा देता है। क्वेश्चन में अगर दिया है कि मिन मैक्स दोनों ऐसे करके, तो बहुत हाई चांसेस आपका Binary Search लग रहा होगा। तो बताइए क्या इसका code हम खुद से इंप्लीमेंट कर सकते हैं, जो मैंने अभी आपको ये कोको बनाना वाला बताया है, क्या हम खुद से इसका code लिख सकते हैं? बताइए, या मैं लिख दूं? भैया आप ही लिख दो। तो चलो फिर इसके code पार्ट पे चलते हैं। अब हमारी लास्ट प्रॉब्लम है Koko Eating Bananas, कि कोको को बनाना है खाने। भैया चलो इसको देखते हैं। Start equal to zero, end equal to zero, और हम क्या लेते हैं मिड, एक आंसर, एक हम एन ले लेते हैं। एन में मैं डाल देता हूं पाइल्स डॉट साइज। क्लियर है? हाँ। अब स्टार्ट में वन से भी कर सकता हूं, स्टार्ट में वन से भी कर सकता हूं, लेकिन मैंने अपने जो लॉजिक बनाया था उसमें मैं इन सब का सम डिवाइडेड बाय एच उससे करता हूं। क्लियर है? हाँ जी। क्यों मैं कर रहा हूं? क्योंकि मुझे पता है इन सब का सम 27 आने वाला है और ये 8 है, तो अगर मैं डिवाइड करूंगा 27 डिवाइडेड बाय 8 तो मुझे पता 3 पॉइंट समथिंग आने वाला है। तो उसे अगर वहां तक पहुंचना है तो उसे तीन केले तो एटलीस्ट हर एक घंटे में खाने ही पड़ेंगे, तभी वो वहां पे पहुंच सकता है। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है, क्योंकि एक बार में वो एक ही पाइल को खा सकता है, पकड़ सकता है। ठीक, हाँ। तो स्टार्ट का तो मुझे क्लियर हो गया। तो पहले स्टार्ट में सबका सम डाल देता हूं। For integer i equal to zero, i less than n, i plus plus, start plus equal to piles i. ये सबको क्लियर? हाँ जी भैया। एन के अंदर मैंने क्या कहा था, जो मैक्सिमम होगा पूरे एरे में वो एन के अंदर चला जाएगा। क्लियर? हाँ जी भैया। तो एंड में चला गया पूरे एरे का मैक्सिमम। मैक्सिमम ही क्यों गया? मैंने कहा वर्स्ट केस में उसे क्या हो सकता है, मैंने कहा सबसे एज केस क्या हो सकता है क्या उसको सारे केले खाने पड़े विद इन वन आवर, ठीक। अगर मैं यहां से इलेवन को ले लेता हूं कि ग्यारह केले वो हर एक घंटे में खा रहा है तो उसे एक ही घंटा लगेगा। अब आप बोलोगे भैया यार क्या पता एन की वैल्यू अगर मैं पंद्रह बीस ले लूं, चलो आप एन की वैल्यू अगर बीस भी ले लेते हो तब भी आपका आंसर निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। पर मैं आपको बोल रहा हूं अगर एन की वैल्यू बीस लेते हो तब भी उसे एक ही घंटा लगेगा इस ग्यारह वालों को खाने के लिए, है ना। इसलिए मैं मैक्सिमम वाली वैल्यू को चूज कर रहा हूं। बहुत वाइसली सुनो इस स्टेटमेंट को, क्लियर है? हाँ जी भैया, बैठो और उसे लिखो। अब मुझे पता है जब मैं स्टार्ट से बाहर निकल गया मेरे पास सम आ चुके हैं, अब उसे डिवाइड इक्वल टू कर देना है मेरे नंबर ऑफ आवर्स से। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब मैं लूप के अंदर आ जाता हूं कि while start less than equal to end, सबसे पहले मैं क्या करता हूं, मिड की वैल्यू निकालता हूं कि वो कितने केले हर एक घंटे में खा रहा है। ये मेरा मिड कंटेन कर रहा है, डिवाइडेड बाय टू, ये मैंने कर दिया। अब मुझे पता चल चुका है कि उसे इतने केले हर एक घंटे में खाना है। मिड क्या निकालना है कि इतने नंबर ऑफ केले, mid amount of bananas, mid amount of bananas to consume in one hour, यही है। हाँ जी भैया। अब मिड अमाउंट वो एक घंटे में कंज्यूम कर रहा है। अब मान लो मिड की वैल्यू अगर टू है, मिड की वैल्यू क्या है, टू है, तो उसको थ्री वाले को खाने में कितना टाइम लगेगा बताइए? दो घंटे लगेंगे। छह वाले को खाने के लिए तीन घंटे, सेवन वाले को खाने के लिए चार घंटे, इलेवन वाले को खाने के लिए छह घंटे। क्लियर है? हाँ, क्योंकि हमने देखा था वो कौन सी वैल्यू ले रहा है। अगर वो टू, अगर मैं इलेवन डिवाइडेड बाय टू करता हूं तो फाइव पॉइंट समथिंग आ रहा है कुछ, तो फाइव पॉइंट समथिंग को मैं सिक्स लिख रहा हूं। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो मुझे अब टोटल टाइम को कैलकुलेट करना है, तो टोटल टाइम उसे कितना लगने वाला है पहले हम वो देख लेते हैं। तो integer total time equal to मैं इनिशियली जीरो ले लेता हूं। अब मैं पूरे एरे के ऊपर इटरेट करूंगा, i इक्वल टू जीरो से i less than n i plus plus. हाँ जी भैया। अब यहां पे क्या करूंगा, मुझे पता है मुझे अपने टोटल टाइम में क्या ऐड करना है, piles i divided by mid. Clear है? अगर मैं थ्री डिवाइडेड बाई टू कर दूं तो क्या आएगा, वन आएगा, तो वन टोटल टाइम के अंदर ऐड हो जाएगा। टोटल टाइम क्या कंटेन कर रहा है कि उसे टोटल कितना टाइम लगने वाला है इन सारे केलों को खाने के लिए। अब आप बोलोगे भैया थ्री डिवाइडेड बाई टू तो वन होता है, इसमें तो वन ही ऐड हुआ है, जो बाकी बचा वन है वो क्यों नहीं ऐड हो रहा है? क्योंकि मुझे पता नहीं थ्री डिवाइडेड बाई टू वन पॉइंट फाइव आता है, तो आपने इसको तो मैंने टू लेना चाहिए था, आपने टू की जगह तो सिर्फ वन ही ऐड किया। तो मैंने कहा अगर पाइल्स आई, देखो ऐसे करके आप इसे लिख सकते हो, मॉड मिड, अगर इसका मॉड एग्जिस्ट करता है तो भैया क्या कर दो, टोटल टाइम में टोटल टाइम को एक से इंक्रीज कर दो। ये मैंने स्टेटमेंट लिखी है। क्या ये समझ आई? क्या ये सेकंड स्टेटमेंट समझ आई? देखो अगर मेरे पास 11 है, ठीक है, मुझे पता है 11 को कंज्यूम होने में कितना टाइम लगेगा, 6 घंटे लगेगा, मतलब 5 पॉइंट कुछ समथिंग लगेगा। अगर मैं यहाँ पे 11 डिवाइडेड बाय 2 करता हूं तो कितना आएगा, 5। तो इसके अंदर सिर्फ 5 ही ऐड हो रहा है, है ना, वो पॉइंट वाला तो ऐड हुआ ही नहीं। तो उसके लिए मैंने क्या किया कि अगर 11 मॉड 2 एग्जिस्ट करता है, 11 मॉड 2 कितना होता है, 1 होता है, अगर वो एग्जिस्ट करता है तो टोटल टाइम को एक से इंक्रीज कर दो। क्लियर है? हाँ, इस तरीके से हमने 5 यहां पे ऐड किया, अब 1 यहां पे ऐड किया। मैं अगर 6 की बात करूं, 6 के लिए क्या ऐड होना चाहिए था, 3 ऐड होना चाहिए था। तो अगर मैं 6 डिवाइडेड बाय 2 करता हूं तो 3 इसके अंदर आ जाएगा, हाँ जी भैया। और अगर मैं 6 मॉड 2 करता हूं तो क्या आएगा आपका आंसर, 6 मॉड 2 भैया 0 होता है। अगर 0 होता है तो ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगा। क्लियर है अब? हाँ जी भैया, अब ये वाला स्टेटमेंट मुझे सेंस बना रहा है। अब जब मेरे पास टोटल टाइम निकल गया कि भैया टोटल मुझे कितना टाइम लगने वाला है, अब इसमें मुझे क्या करना पड़ता है कि इफ यही होगा, अगर मेरा टोटल टाइम ज्यादा आता है कौन से टाइम से जो मुझे गिवन था एच, ये एक कंडीशन होगी और यहां पे कुछ मैं लिखूंगा और एल्स में मैं यहां पे कुछ लिख रहा हूं ऐसे करके। अब इनमें मैं क्या लिखता हूं, अगर मेरा टोटल टाइम इससे ज्यादा हो, किससे, एच से, जो गिवन टाइम था, तो मुझे क्या पता करना है वहां पे, मुझे बताना पड़ेगा उसे कि भैया मुझे नंबर ऑफ केला खाने की जो क्षमता है उसको इंक्रीज करो। हाँ, तो वो इंक्रीज कब होगी, जब मैं स्टार्ट को क्या बोलूंगा कि भैया स्टार्ट भाई आप चले जाइए मिड प्लस वन पे, क्योंकि अब मुझे ज्यादा से ज्यादा केले खाने हैं ताकि मैं कम टाइम में ज्यादा केले कंज्यूम कर पाऊं। क्लियर है? अगर मुझे ज्यादा टाइम लग रहा है जितना मुझे एक्सपेक्टेड था, तो मतलब जो मिड वाली वैल्यू थी उसको मुझे इंक्रीज करवाना पड़ेगा। क्लियर है? तो मुझे किधर को जाना पड़ेगा, राइट साइड में जाना पड़ेगा, क्योंकि मैं कम, अभी कम केले खा रहा हूं हर एक घंटे में, इसलिए मुझे ज्यादा टाइम लग रहा है, मुझे ज्यादा से ज्यादा केले खाने हैं, इसलिए start equal to mid plus one. नहीं तो एल्स में क्या हो जाएगा, मुझे पता है एल्स में मुझे आंसर इक्वल टू मिड और end equal to mid minus one. ये स्टेटमेंट क्या कह रही है, मैंने कहा अगर मेरा total time less than equal to H आ रहा है, तो मैंने सबसे पहले अपना आंसर स्टोर करा लिया और मैंने बोला कि अब जो मेरे केले खाने की क्षमता है उसको थोड़ा डिक्रीज करो, ठीक, क्योंकि उसको क्या चाहिए, मिनिमम इंटीजर चाहिए था, minimum value of K, such that C can eat all the banana within H hours. मुझे यहां पे तो आंसर मिल गया, पर मैं एक ऐसा एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि मुझसे इससे कम स्पीड से भी मैं एक आंसर निकाल पाऊं। जी हां, तो इस तरीके से हमने इसको लिख दिया।
अब जब ये सब कुछ हो गया तो मैं लास्ट में क्या कर दूंगा, अपने आंसर को रिटर्न कर दूंगा, रिटर्न अपना आंसर। ये लीजिए, रन कर लेते हैं। तो देखते हैं हमारा code पहले रन होता भी या नहीं होता है। तो हमारे तीनों टेस्ट केसेस पास, क्या ये सबमिट हो जाएगा, देखते हैं। और सबसे पहले हमें एरर आया है किसका, साइन इंटीजर ओवरफ्लो। अब देखो इस एरर को कैसे पढ़ना है। इसने कहा लाइन 8 कैरेक्टर 18, इसने कहा कुछ इंटीजर ओवरफ्लो आपका हुआ है। तो देखते हैं उस लाइन पे क्या है। तो अगर मैं ऊपर करूं तो वो कह रहा है यार इस लाइन पे एरर है। अब इसमें एरर कैसा आ रहा होगा आप खुद अज्यूम करो, थोड़ा सोचो। मैं इसमें कुछ ऐड कर रहा हूं, इस पाइल्स को इसके अंदर ऐड किया जा रहा हूं। जब मैं इसमें एडिशन कर रहा हूं बार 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 बार, तो एक बहुत ही बड़ी वैल्यू आ गई होगी जो इंटीजर के अंदर स्टोर नहीं हो सकती। तो मैं इसको इससे बचने के लिए क्या कर सकता हूं, या तो ये कर सकता हूं कि एक लॉन्ग लॉन्ग वेरिएबल बना दूं, उसमें मैं सम लिख दूं और उसको लिख दूं जीरो। क्लियर? हाँ जी भैया। और सम को मैं यहां पे लिख दूं, और जब मैं यहां पे बाहर पे आऊं तो सम डिवाइडेड बाय एच को इसके अंदर डाल दूं। ऐसे करके मैं इसके अंदर बच सकता हूं कि मैंने एक लॉन्ग लॉन्ग ले लिया जिसकी कैपेसिटी इंट से काफी बड़ी होती है, तो शायद ये सम पूरे सम को स्टोर कर लेगा और सम डिवाइडेड बाय एच मैं स्टार्ट के अंदर स्टोर करा दूंगा। यहां तक क्लियर? हाँ जी भैया, यहां तक क्लियर। तो क्या अब हमारा code सही चलेगा? रन करते हैं, या अभी भी कुछ एरर देगा? चलो देखते हैं। मैंने फिर से सबमिट करा, देखो ऐसी सीखोगे, देखो फिर से एरर आया, ऐसे ही आएगा, एरर आएगा, उसको हम सुधारेंगे। ये कह रहा है run time error division by zero, मतलब मेरा कुछ डिवीजन बाय जीरो हो रहा है। डिवीजन बाय जीरो कौन सी लाइन पे? कैरेक्टर 17 लाइन 20। तो अगर मैं इसको दिखाऊं, ये कह रहा है कि ये डिवाइडेड बाय जीरो हो रहा है, मतलब मिड की वैल्यू मेरी जीरो आ रही है। अब वो क्यों जीरो आ रही होगी मिड की वैल्यू, सोचो, क्योंकि अगर मैं इसको जीरो से डिवाइड करता हूं तो डेफिनेटली वो कुछ उटपटांग आंसर देगा। वो क्यों आ रही होगी जीरो वैल्यू? डेफिनेटली यहां पे स्टार्ट एंड में से कोई जीरो रहा होगा तभी जीरो आएगी, क्योंकि उनकी मिडिल वाली वैल्यू ले रहा हूं। हाँ, और स्टार्ट एंड में से किसकी प्रोबेबिलिटी है जीरो होने की? स्टार्ट ही होगा जो जीरो आ रहा है, स्टार्ट ही है जो जीरो आ रहा है। तो मैं यहां पे एक कंडीशन सिंपली लिख सकता हूं जिससे मैं स्टार्ट को जीरो ना होने दूं। मैं यहां पे सिंपली लिख सकता हूं कि इफ अगर मेरा स्टार्ट जीरो है तो भैया स्टार्ट के अंदर एटलीस्ट वन तो डाल ही दो, ये, क्योंकि एंड के अंदर क्या आता है, देखो यहां पे एंड जीरो क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि एंड के अंदर मैं मैक्सिमम डाल रहा हूं, इन सबका मैक्सिमम डाल रहा हूं। स्टार्ट वाला हो सकता है, स्टार्ट वाला हो सकता है जीरो, क्योंकि अगर मैं सम को डिवाइड बाय एच करूं और जो टोटल सम आया वो इतना कम आया कि जब मैं उसको एच से डिवाइड कर रहा हूं तो बहुत ही छोटी वैल्यू दे रहा है, इवन जीरो पॉइंट समथिंग दिया होगा तो स्टार्ट को उसने जीरो बना दिया होगा। एंड जीरो नहीं बन सकता, एंड जीरो नहीं बन सकता, क्यों? क्योंकि वो मैक्सिमम वैल्यू ले रहा है पाइल्स के अंदर की। अगर मैं यहाँ पे पाइल्स के अंदर की वैल्यू देखूं तो वन से लेकर टेन की पावर फोर है, तो एंड तो कभी जीरो नहीं हो सकता। जीरो होने की प्रोबेबिलिटी सिर्फ स्टार्ट की थी, तो उसको मैंने यहाँ पे सुधार दिया कि अगर स्टार्ट जीरो हो जाता है जिस केस में, तो भैया वहां पे स्टार्ट को वन बना दो बस।
बाकी मेरे को कुछ नहीं देखना। क्लियर है? हाँ, हमने देखा था ना, हम वन से भी स्टार्ट कर सकते हैं। हाँ जी भैया क्लियर। अब अगर मैं इसको सबमिट करूं, अब देखते हैं क्या फिर से एरर मारेगा? नहीं, अब एरर नहीं मारा, अब ये बिल्कुल फर्स्ट क्लास चला। तब आपको शायद जो मैंने अभी बताया ये आपको अच्छे से चमका होगा, और अगर ये चमक गया तो भैया कमेंट कर देना, भैया अच्छे से हमें चमक गया। तो चलते हैं हम वीडियो की ओर। आई होप आज की वीडियो में आपको मजा आया होगा। पहला क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी था, मैं एक्सेप्ट करता हूं। अगर आपने वो सीख लिए Binary Search के जो ये ट्रिकी वाली प्रॉब्लम्स है, अगर आपको आ चुकी हैं, या फिर जो बिगनर बच्चे हैं उनको थोड़ा टफ लगाओ, तो आप इन्हीं प्रॉब्लम पे तीन चार दिन बाद अगर वापस आते हैं तो आपको ये इजी लगेंगी। अब कल से हम स्टार्ट करेंगे अपने वेक्टर को। कल हम वेक्टर के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे कि वेक्टर क्या होता है, एसटीएल वगैरह पढ़ेंगे कल पहली बार। तो मिलता हूं आपको कल की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।